चलिए देखते हैं एकदम new chapter set off and carry forward. पहले तो मतलब समझेंगे चैप्टर का, जैसे हर चैप्टर में हम करते हैं, जैसे ही हमें मतलब समझ में आ जाएगा चैप्टर का, फिर इसके अंदर क्या है वो करेंगे। सर ये चैप्टर थ्योरेटिकल है या प्रैक्टिकल है, तो मैं कहूँगा 90% थ्योरी है और 10% पार्ट प्रैक्टिकल है। लेकिन इस चैप्टर से कभी भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता, मैक्सिमम आपका थ्योरेटिकल पोर्शन ही पूछा जाएगा। सर इस चैप्टर को सेक्शन 70 से लेके 80 तक बताया गया है और वो कवर किया गया है। हम एक एक करके पहले समझ लेते हैं। सेट ऑफ का मतलब क्या होता है? बेसिकली सेट ऑफ का मतलब होता है माइनस प्लस करना। सेट ऑफ का मतलब है सर माइनस प्लस करना। कैरी फॉरवर्ड का मतलब आगे ले जाना। सर ये कॉन्सेप्ट आया कहां से, अभी देख लेते हैं। देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में मानते हैं कि मिस्टर राम है, और जो मिस्टर राम है ना, मिस्टर राम ईयर 2022, 2022 के अंदर इसने क्या करा, एक बिजनेस स्टार्ट किया। और सर बिजनेस की बात करें तो बिजनेस किसी भी चीज का हो सकता है। एक बिजनेस स्टार्ट किया और उस बिजनेस से स्टार्टिंग वाले बिजनेस में ज्यादा से ज्यादा आप क्या देखोगे कि लॉस होने की संभावना या फिर प्रॉफिट के लिए तो सोचते भी नहीं है। इसने बिजनेस स्टार्ट किया और बिजनेस के अंदर इसको लॉस हुआ, मान लेते हैं 50,000। अब फिर अगला साल आया, नेक्स्ट ईयर, अगेन इसका बिजनेस चल रहा है अभी भी। इसने सोचा अभी स्टार्टिंग में तो लॉस होगा, क्योंकि जब भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं ना तो कभी भी सोचेगा ना कि अगर लॉस हो गया तो क्या करेंगे, तो वो बिजनेस कर ही नहीं सकता, उसे तो हटा ही दो कि बिजनेस लाइन में है वो।
बिजनेस वही व्यक्ति कर सकता है जो पहले सोच ले कि जो ऐसे भी बिजनेस है कैपेसिटी के हिसाब से। मान लो एक छोटा बिजनेस स्टार्ट करते हैं और दो लाख रुपए, तो आप ये मान के चलो इस दो लाख को जब तक मैं जीरो नहीं करूंगा बिजनेस बंद नहीं करूंगा, ये दिमाग में होना चाहिए, तभी आप बिजनेस चला सकते हो। अगर सोचोगे ना दो लाख लगाऊंगा नहीं चला तो ये भी डूब जाएंगे, फिर पैसे निकल जाएंगे, तो कभी नहीं कर सकते सर। बिजनेस के अंदर पहले सबसे पहले आप ये कोशिश करो कि पैसे कैसे हमारे बर्बाद हो, मतलब कि वो इन्वेस्टमेंट खत्म हो जाए तभी हम कर सकते हैं। इसने हार नहीं माना और कंटिन्यू रखा बिजनेस। और सर बिजनेस में इसकी हिम्मत की वजह से अगले साल तीन लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। और बिजनेस की मैं बात करूं ना तो एक्स वाई जेड लिमिटेड है sir, X Y Z limited बनाया इसने। और मैं आपको बता दूं कंपनी में, कंपनी के अंदर कोई स्लैब रेट नहीं होता, इनको सीधा का सीधा तीस परसेंट सरकार को टैक्स देना होता है, चाहे एक रुपए भी कमाए। अगर ये सौ रुपए भी की प्रॉफिट दिखाएगा ना तो तीस रुपए सरकार को देना है, कंपनी का ये रूल होता है। तीस और पच्चीस अलग अलग रेट है, टर्नओवर के ऊपर डिपेंड करता है। दो सौ करोड़ से ऊपर का तीस परसेंट, दो सौ करोड़ से नीचे का आपका पच्चीस, ऐसा रेट है। लेकिन हम अभी उस पर नहीं जाते, हम सीधा देखते हैं तीस परसेंट रेट। मैं एक ही क्लास लूंगा जिसके अंदर सारे रेट कवर कर लूंगा मैं, जिसके कैपिटल गेन के हो चाहे लॉटरी के हो, सबके रेट देख लें। तो अभी मैं जो बता रहा हूं ना, बस आप ये मान के चलिएगा कि हाँ ये रेट है, ठीक है। तो एक रुपए भी कमाएगा तो पैसे देने पड़ेंगे। इस साल जब प्रॉफिट कमाया कितने रुपए का इसने, इस ड्यूरेशन में <clears throat> यहां पे गवर्नमेंट तो सो रही थी, गवर्नमेंट ने देखा भैया मिस्टर राम तुझे लॉस हुआ है, हमें मतलब नहीं है। यहां पे गवर्नमेंट एक्टिव हो गई, गवर्नमेंट ने कहा राम भाई तू मुझे टैक्स दे, और इससे टैक्स का नोटिस भी भेज दिया कि तीन lakh multiply by thirty percent that is ninety thousand rupees आप मुझे टैक्स दो। नोटिस आ गया इसके पास। लॉस के टाइम पे इससे कुछ पूछा ही नहीं गया। जब प्रॉफिट हुआ तो इसके पास नोटिस आ गया कि तुम मुझे इसके ऊपर टैक्स दे दो। अब भाई राम जो है उसे ज्यादा नॉलेज है नहीं बिजनेस का, आ, मतलब कि टैक्स डिपार्टमेंट वगैरह का, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा बिजनेसमैन को अपने बिजनेस की नॉलेज होती है, टैक्स वगैरह की नॉलेज नहीं होती, इसलिए तो वो किसी टैक्स कंसल्टेंसी वगैरह को हायर करते हैं। अब इनको जब इसको बोला गया तो इसने बोला भाई मैं तीन लाख पे तो नहीं दूंगा टैक्स। बोला क्यों, तीन लाख आपके प्रॉफिट है? बोला भैया तुम तो बहुत तेज निकले, जब प्रॉफिट हुआ तो तुम आ गए, लॉस में तो तुम नहीं आए। इसने कहा लॉस के अंदर मेरा क्या रहेगा फिर, लॉस में तो आपने मेरा कोई हेल्प ही नहीं किया, इसका मतलब सर।
उसके बाद गवर्नमेंट ने बोला अच्छा तुम्हारा पीछे का लॉस भी था क्या? बोला हाँ लॉस था मेरा पीछे का। बोला दिखाओ डिटेल। बोला पचास हजार का लॉस था, पिछला P and L balance sheet दिखाया। बोला चलो एक काम करते हैं, तुम्हें टेंशन मत लो, हम जो लॉस जो आपका पिछला था ना पचास हजार, इस पचास हजार को हम माइनस कर देते हैं और आपका बचा कितना सर, ढाई लाख रुपए। इस ढाई लाख पे तो देना ही पड़ेगा टैक्स। बोला अच्छा इस ढाई लाख पे देना पड़ेगा, यानी तीस परसेंट इसके ऊपर अगर आप माइनस करते हो तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड टैक्स देना होगा। राम ने कहा सर ओके, मैं टैक्स देने के लिए एग्री हूं। तो ये वाला लॉस हमने अगले साल इस्तेमाल कर लिया। तो जो लॉस हम अगले साल इस्तेमाल करेंगे यानी लेके जा रहे हैं, that is carry forward. इस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है कैरी फॉरवर्ड। जब एक साल का लॉस होता है वो अगले साल प्रॉफिट में से एडजस्ट किया जा सकता है। और इसमें से जब हमने ये एडजस्ट कर दिया ना, माइनस कर दिया, that is set off. तो पहले समझिए कैरी फॉरवर्ड का मतलब क्या है और सेट ऑफ। सेट ऑफ का मतलब पुराना कोई लॉस है उससे हमने माइनस कर दिया। समस्या ये आती है यहाँ पे, सर इसका तो बिजनेस था, बिजनेस से माइनस कर दिया, लेकिन जरूरी नहीं है कि राम सिर्फ बिजनेस करे, राम जॉब भी कर सकता है, बिजनेस भी कर सकता है, घर से भी किराया आ सकता है, मतलब मल्टीपल जगह से इसके पास पैसे आ सकते हैं, मल्टीपल जगह से इसके पास पैसे आ सकता है। तो जब मल्टीपल जगह से इस पे पैसे आ सकता है तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा सर? ऐसे सिचुएशन में इसका जब मल्टीपल जगह से आ, मैं कह रहा हूं कि आ, पैसे आ सकता है, तो अब गवर्नमेंट कंफ्यूज हुआ। गवर्नमेंट ने रूल बनाए कि भैया इस वाले से अगर सैलरी वाले को सैलरी वाले से करेंगे हम और हाउस प्रॉपर्टी को हाउस प्रॉपर्टी से, तो क्या रूल है इसके ऊपर? तो basically set off and carry forward में आपको रूल सिखाया जाता है और नथिंग, ये चैप्टर सिर्फ बताता है रूल। क्या सर मेरे इस साल सैलरी है और अगले साल मेरा लॉस हो गया बिजनेस से, और या फिर पिछले साल का मेरा बिजनेस का लॉस पड़ा हुआ है, तो क्या इस सैलरी में से हम माइनस कर सकते हैं, नहीं कर सकते? जैसे फॉर एग्जांपल मैं तीसरे साल चले जाता हूं, अगर सपोज करो तीसरे साल की बात करें तो इसका सैलरी था पांच लाख रुपए, तो सैलरी में कभी लॉस हो ही नहीं सकता। नौकरी करोगे तो ऐसे थोड़ी मालिक बोलेगा ला पैसे दे, वहां से तो आप लेके जाओगे या जीरो होगा या तो नहीं। और इस साल इसके बिजनेस में क्या हुआ, ध्यान नहीं दिया इसने बिजनेस में, सर बिजनेस में दो लाख का लॉस हो गया। ये गया भाई गवर्नमेंट को जाते हैं और तीन लाख रुपए गवर्नमेंट को बोलते हैं ले भाई टैक्स ले ले तू, और तीन लाख पे तीस परसेंट मान लेते हैं, नब्बे हजार देने गया। गवर्नमेंट बोला नहीं नहीं नहीं, ये नहीं चलेगा भाई, तुम्हारा इनकम तो सैलरी से है और नुकसान बिजनेस से है, तो इन दोनों को माइनस करने नहीं देगा।
ये रूल बनाया गया। तो ऐसे किस किस चीज पे कैसे रूल होंगे वो रूल इस चैप्टर में सीखेंगे। तो पहले तो चैप्टर का बैकग्राउंड पता चलना चाहिए, सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड थ्योरी के बेस पे रहेगा। तो हम सबसे पहले ये समझ में आ गया सेट ऑफ माइनस प्लस करना और कैरी फॉरवर्ड मतलब जो लॉस आगे ले जाएंगे। अब इसकी भी लिमिट दी गई, ऐसा नहीं है कि ये लाइफ टाइम तक आगे ले जाओगे, आपका आठ साल छह साल मतलब चार साल, हर चीज का अनलिमिटेड, हर चीज का अलग अलग है। तो हम सारे रूल इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करेंगे। इसी में हमने बोला सेवेंटी से स्टार्ट करेंगे, तो सबसे पहले हम करते हैं सेक्शन सेवेंटी, और इससे पहले कुछ बातें हमें पता होना चाहिए। अगर मैं कहूं कि heads of income, head of या हेड ऑफ इनकम, अगर मैं आपसे पूछता हूं हेड्स ऑफ इनकम कितने हैं बताइए, पांच। तो सर हेड्स ऑफ इनकम आपने बता दिया सही जवाब पांच। और अगर मैं पूछूं सोर्स ऑफ इनकम कितने हैं, तो source of income, source of income unlimited. अब देखिए समझिए, क्योंकि कंफ्यूजन मत, क्योंकि किताब के अंदर ना मैं लैंग्वेज जो देख रहा हूं और जो गिवन है किताब के अंदर, उस लैंग्वेज से मैं बिल्कुल भी मतलब कि मुझे लगता है बच्चों को इससे आसान तरीके से बताते हैं ना तो जल्दी समझ जाते हैं। वो इस तरीके से घुमा के उन्होंने बोला हुआ है कि उसको समझने समझने में टाइम लगेगा, और जब बच्चे को समझ में आ जाता है, कई चीजें ऐसी होती है कि अरे इतना क्यों घुमा फिरा के बोला, सीधा बोल देता हमें पता चल जाता। तो मैं सीधे तरीके से लेके चल रहा हूँ, फिर बुक की लैंग्वेज आपको सीधा समझ में आ जाएगा जो बच्चे बुक पढ़ते हैं। हेड्स ऑफ इनकम पांच की बात करूं तो सबसे पहला इनकम होता है सैलरी, फिर दूसरा होता है हमारा, तीसरा, ऊपर नीचे हो जाए कोई बात नहीं है, पीजीबीपी, पांचवा अदर सोर्स। तो ये पांच हेड है। अब सोर्स का मतलब क्या है सर? अब मैं बात करता हूं source of income. Sir income कहां कहां से कमाया जा सकता है? सोर्स, सोर्स ऑफ इनकम की मैं बात करूं तो मैं एक हेड ले लेता हूं, इसमें से कोई भी एक हेड ले लेता हूं। सर हेड ले लिया मैंने बिजनेस, कौन सा हेड ले लिया मैंने? बिजनेस। अब देखना बिजनेस के अंदर कितने सारे पार्ट आ सकते हैं सर। अब बिजनेस में कितने तरीके के बिजनेस होते हैं पता है? मेरा कोचिंग का बिजनेस है यानी एजुकेशन, मान लेते हैं मेरा स्टॉक मार्केट शेयर मार्केट का है, मान लेते हैं मेरा क्लॉथ का है, मान लेते हैं मेरा बुक्स का है, मान लेते हैं मेरा स्टील का है। तो सर देख रहे हो, और इसके अलावा बस इतने ही हो सकते हैं, और भी हो सकते हैं सर, बहुत सारे हो सकते हैं। आप टाटा के बिजनेस सुनोगे ना तो आप चक्कर आ जाएंगे आपको। टाटा का कर रहा है बिजनेसमैन है टाटा, कहीं जॉब करता है टाटा? नहीं करता। टाटा का नमक से लेके चाय, पता नहीं क्या क्या, कार, सॉफ्टवेयर, बहुत सारे सीमेंट, बहुत सारी चीजें उसके। तो that is क्या है वो, हेड्स ऑफ इनकम नहीं है, सोर्स ऑफ इनकम। हेड तो एक ही है उसका, बिजनेस का हेड क्या है उसका। तो सोर्स ऑफ इनकम कितने हो सकते हैं? ऐसे हाउस प्रॉपर्टी में मैं बात करूं तो मेरे पास पांच मकान है, तो मेरे पास कितने सोर्स ऑफ इनकम हो गए? पांच हो गए। लेकिन हेड्स कितने माने जाएंगे? तो अगर हेड पूछा जाए तो क्या होगा हमारा? पांच। सोर्स पूछा जाए तो सर कोई लिमिट ही नहीं है। पहले ये डिफरेंस क्लियर है आपको कि सोर्स। अब हमारी दिक्कत ये है कि जो मेजर है कि मान लेते हैं एजुकेशन का बिजनेस किया और मैंने किया किसका, शेयर मार्केट का। आपको पता है शेयर मार्केट में मेरा पचास हजार रुपए का नुकसान हो गया और मेरा एजुकेशन का बिजनेस है वहां एक लाख का फायदा हुआ। तो ऐसे सिचुएशन में जो मुझे टैक्स पे करना होगा ना, वो पचास में से माइनस कर देंगे, इसमें से पचास पे करना, यानी आपस में ये दोनों माइनस हो गए। क्या एक हेड और दूसरे हेड से माइनस हुआ? एक ही हेड के अंदर हमने कुछ कर दिया माइनस प्लस, एक ही हेड के अंदर। तो ऐसे सिचुएशन को बोला जाता है आपका इंट्रा हेड, इंट्रा हेड। ऐसे सिचुएशन को बोला जाता है आपका इंट्रा हेड। अब देखो यहाँ पे मेरा हाउस प्रॉपर्टी से पांच लाख रुपए का मेरा लॉस है और मान लेते हैं क्या, मैं एक एग्जम्पशन ले रहा हूं, पांच लाख रुपए का लॉस है और मान लेते हैं मेरा सैलरी से दो लाख रुपए का प्रॉफिट है और बिजनेस से मान लेते हैं छह लाख रुपए का प्रॉफिट है। तो सरकार अलाउड करती है कि आप ऐसा करो, तीन लाख तीन लाख, तो तीन लाख रुपए के ऊपर आप क्या दे दो, टैक्स दे दो। सरकार अलाउड करती है कि कितने पे टैक्स दे दो आप, तीन लाख पे। क्या इन दोनों में आपको डिफरेंस नजर आ रहा है कुछ? सर क्या इन दोनों में डिफरेंस नजर आ रहा है? जो मैंने कैलकुलेशन किया है, बात तो एक ही है मुद्दे की, लेकिन डिफरेंस क्या है मैं अभी बताता हूं आपको। थोड़ा इसको इधर कर देते हैं साइड में तो डिफरेंस नजर आएगा, लाइन भी खींच देते हैं आपके लिए। चलिए सर डिफरेंस क्या है, यहां पे माइनस प्लस यहां भी हुआ और यहां भी माइनस प्लस हुआ है। आप ध्यान से देखें तो माइनस प्लस यहां भी हुआ और यहां भी हुआ है। फर्क है ये है कि यहां पे सेम हेड के अंदर माइनस प्लस हुआ है और यहां पे हेड बदल दिया गया। समझ रहे हो डिफरेंस? यहां पे क्या कर दिया गया, हेड बदल दिया गया। तो जो इस तरीके का काम करेंगे ना उसे बोलेंगे inter head set off, inter head इसको बोला जाएगा sir inter head set off. तो सबसे पहले आपको ये वर्ड क्लियर है क्या? आपका इंट्रा हेड सेट ऑफ और inter head set off. Intra head में क्या होता है? सेम के अंदर ही हमारा माइनस प्लस कर दिया जाता है, और इंटर हेड में क्या होता है? हेड बदल जाता है। तो पता है एग्जाम के अंदर जो आपका थ्योरी लिखना है ना, थ्योरी में कहा जाएगा व्हेन हमारा कोई भी लॉस सेट ऑफ हो जाता है दूसरे आपका दूसरे सोर्स ऑफ इनकम से, जब भी मैंने किसी लॉस को सेट ऑफ किया दूसरे सोर्स ऑफ इनकम से, तो बताओ ये कौन से वाली बात कर रहा हूं। अब मैंने कहा जब कोई लॉस सेट ऑफ करूं दूसरे हेड ऑफ इनकम से, इंटर, तो लैंग्वेज समझना होगा बस, आपकी किताब में जैसे लिखा होगा वो समझ जाएंगे हम, ठीक है ना। यहां तक कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं, वो सिर्फ सैलरी। अभी बताऊं ना रूल, मैंने अभी आपने जैसे बच्चों को मैंने दिखाया था कि भैया सैलरी और बिजनेस से नहीं हो सकता, तो रूल ये कहता है सैलरी और बिजनेस माइनस नहीं हो सकता, सैलरी और एचपी माइनस हो सकता है। तो यही तो रूल सीखेंगे इस चैप्टर के अंदर। 77 है, 70 है, 71, तो पूरी सीरीज सीखेंगे। तो जो चीजें मैंने पहले बताया कि ये चीजें हो सकता है, अब मैं बोलूंगा कैपिटल गेन किसी से माइनस नहीं हो सकता, फिर बोलेगा सर ये तो कंफ्यूजन हो रही है। तो ये सारी चीजें सिखाई जाएगी, हर एक हेड किससे हो सकता है और किससे नहीं हो सकता। इनफैक्ट बिजनेस की इनकम भी बिजनेस से सेट ऑफ कई बार नहीं होता स्पेसिफाइड अगर बिजनेस हो तो, जो कि 35 एडी के अंदर हो। तो मैं सारे रूल सिखाऊंगा। तो पहले तो आप देखो जितना मैं बता रहा हूं उतना, यहां तक की क्लास के अंदर हमें सर ये समझ में आ गया कि इंट्रा हेड का मतलब उसी से होगा और इंटर हेड का मतलब हेड क्या होगा, बदल जाएगा। सेक्शन 70 से स्टार्ट करते हैं हम सर। सेक्शन 70 सर, सेक्शन 70 क्या कहता है हमारे Income Tax का? सेक्शन 70 आज लिखा हुआ लेके नहीं आए, बट कोई बात नहीं, लिख देंगे। ये हमें सेक्शन 70 सिखाता है intra head, intra head set off. Sir section 70 क्या सिखाता है? Intra head set off. अब इंट्रा हेड सेट ऑफ का मतलब, फॉर एग्जांपल हमारा बिजनेस है सर, एक बिजनेस हमारा स्टील का है, स्टील के बिजनेस से प्रॉफिट कमाया पांच लाख, क्लॉथ के बिजनेस से प्रॉफिट हमारा नहीं हुआ, लॉस हो गया तीन लाख, that is हम टैक्स दे देंगे किस पे, दो लाख पे। पहला एग्जाम्पल, मैं एग्जाम्पल लेता जाऊंगा आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल, स्टील के बिजनेस है उससे प्रॉफिट हुआ पांच लाख और क्लॉथ से हमारा लॉस हुआ छह लाख। नाउ एक लाख रुपए का लॉस है, इसे हम कर देंगे कैरी फॉरवर्ड। कैरी फॉरवर्ड यानी ये आगे चला जाएगा। पहले तो यहां तक देखिए सर, ऐसा भी हो सकता है। एग्जाम्पल नंबर थ्री, मेरे क्लॉथ के बिजनेस से लॉस है चार हजार या चालीस हजार और मेरा स्टील के बिजनेस से हमारा लॉस है पचास हजार। Then अब क्या होगा, नब्बे हजार क्या हो जाएगा, कैरी, कैरी फॉरवर्ड। नब्बे हजार क्या हो जाएगा, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। पहले हम सीख रहे हैं inter head, sorry intra head set off, ठीक है ना। यानी सर अब यहां पे आप देखोगे एग्जांपल में कि मेरा एक ही बिजनेस है और बिजनेस से बिजनेस को सेट ऑफ करने की मैं कोशिश कर रहा हूं। बिजनेस से बिजनेस सेट ऑफ करने के बाद, इसके बाद मैं इसके रूल बताऊंगा, पहले तो हम सीख लेते हैं एक दो एग्जांपल से, ठीक है ना। इसके बाद अगला एग्जांपल देखते हैं, यहीं ले लेते हैं ताकि कंपैरिजन में मुझे ज्यादा आसानी हो। अगला है section 71, that is inter head set off, that is inter head set off. Sir क्या होगा इंटर हेड सेट ऑफ? जैसे मैंने बोला मेरा बिजनेस है और क्लॉथ का बिजनेस है, इससे चार लाख रुपए का लॉस और हाउस प्रॉपर्टी से मेरा इनकम है छह लाख का। नाउ मुझे टैक्स देना होगा, टैक्स देना होगा मुझे दो लाख। देखिए मैं इंटर हेड में उसी को अभी लूंगा जो कि इंटर हेड सेटअप हो सकता है, उसी का एग्जांपल लूंगा। रूल तो हम देखेंगे, पहले हम एक बार समझ जाएं अच्छे से इंटर और इंट्रा क्या है और इसके रूल क्या है। Example number two, sorry one, Sir example number two, मेरा बिजनेस से लॉस है फोर्टी थाउजेंड और बिजनेस से लॉस के बाद दूसरा बिजनेस है हमारा बिजनेस टू, जहां से प्रॉफिट है हमारा फिफ्टी थाउजेंड और एच पी वन से मेरा प्रॉफिट है एटी थाउजेंड और एच पी टू से मेरा लॉस है चार लाख रुपए। अब यहां पे क्या होगा, अल्टीमेटली एचपी से जो लॉस माना जाएगा, कितना माना जाएगा एचपी से लॉस? पहले तो हम बिजनेस से प्रॉफिट निकाल लेते हैं। चलिए बिजनेस से प्रॉफिट, ये बिजनेस से क्या करा था मैंने, लॉस करा था, प्रॉफिट, ये ये भी प्रॉफिट, ये भी प्रॉफिट, नहीं ये लॉस है, ये प्रॉफिट है, तो कितने आ गए दस हजार प्रॉफिट। यहां पे प्रॉफिट और ये क्या है, तो तीन बीस, अल्टीमेटली हमारा तीन दस का लॉस होगा और ये कैरी फॉरवर्ड, सी एफ लिख रहा हूं मैं, कैरी फॉरवर्ड, ठीक है। तो सर जो इंट्रा हेड और इंटर हेड समझ में आ गया। रूल क्या कहता है, पहला रूल, रूल कहता है सर पहले आप नंबर वन पे करेंगे intra head set off, number दो पे आप आएंगे inter head set off, अगर इफ बैलेंस बचा then carry forward, then carry forward. पहला रूल, पहला रूल यही कहता है कि सर सबसे पहले इंट्रा हेड सेट ऑफ, फिर आपका इंटर हेड सेट ऑफ, कुछ बचा तो कैरी फॉरवर्ड। एग्जाम्पल, मेरा स्टील बिजनेस से प्रॉफिट चार लाख, क्लॉथ बिजनेस से लॉस तीन लाख, और मेरा हाउस प्रॉपर्टी से, हाउस प्रॉपर्टी से प्रॉफिट, हाउस प्रॉपर्टी से प्रॉफिट तीन लाख, या फिर हम एग्जांपल थोड़ा चेंज कर दें, हाउस प्रॉपर्टी से एक लाख प्रॉफिट, ठीक है। इसके आंसर दो ऑप्शन हो सकते हैं, दो ऑप्शन हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर वन, आप जो कर सकते हो सॉल्यूशन, वैसे एक गलती होगा जो मैं करूँगा। ऑप्शन नंबर वन ऐसा करते हैं, इसको इसको सेट ऑफ कर देते हैं, तो अगर इन दोनों को आपस में माइनस कर देंगे हम तो बचेगा दो लाख बचेगा, और दो लाख यहाँ से सेट ऑफ कर देते हैं। यानी मैंने क्या करा, लॉस बिजनेस तीन लाख और इसको माइनस कर दिया किससे, एचपी के प्रॉफिट से एक लाख, तो अल्टीमेटली दो लाख रुपए का क्या आया, लॉस। इसके बाद थोड़ा ऊपर करते हैं इसको, इसके बाद हमारा बिजनेस फिर से बिजनेस प्रॉफिट भी है ना, एक और बचा हुआ, कितने का, चार लाख, बचा कितना, हाँ चार लाख, ये नेगेटिव है, बचा कितना, दो लाख का ये प्रॉफिट। तो इसके ऊपर हमें सरकार को क्या देना है, टैक्स देना। एक और ऑप्शन देखिए, देखिए कुछ चैप्टर है, बस आप साइलेंट होके ध्यान से सुनते जाइए, सब समझ में आ जाएगा, कुछ नहीं रहता रखा है इसमें। दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है जो आप लेंगे, हो नहीं सकता जो आप ले लेते हैं कई बार, उसकी बात कर रहा हूं। मैंने कहा बिजनेस प्रॉफिट कितने, चार लाख। अब बिजनेस लॉस दो लाख, बिजनेस लॉस दो लाख। अब यहाँ कितने बच गए, दो लाख। क्या बचा, दो लाख ये। अब इसके बाद हमारा हाउस प्रॉपर्टी, मेरा यहाँ गलत कर दिया क्या मैंने, ये तीन लाख है ना, ये गलत, अभी क्योंकि आंसर तो सेम ही आना चाहिए। ये आ गया एक लाख। एचपी प्रॉफिट एक लाख, यानी टोटल टैक्स देना है हमें दो लाख। हालाँकि आप जब देखोगे ना इसको तो फर्क क्या पड़ता है, सरकार के पास यहाँ भी कितने रुपए का टैक्स जा रहा है, दो लाख। आपके पास दोनों ऑप्शन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी देखेंगे तो सरकार के पास टैक्स जा रहा है सर दो लाख रुपए का, और यहाँ पे भी देखेंगे तो सरकार के पास कितने का टैक्स जा रहा है सर, दो लाख का। लेकिन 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 आप अगर ध्यान से देखें तो गवर्नमेंट रूल क्या कहता है सर, सबसे पहले आप इंट्रा हेड लीजिए, है ना, यानी पहले आप सेम हेड को ढूंढ लीजिए, अगर नहीं मिला तो फिर दूसरे पे जाइए आप। अगर इस तरीके से नहीं चलेंगे तो आप गलत कर रहे हैं। यानी देखा जाए तो इसने सबसे पहले अपने आप को नहीं देखा, ये दूसरे हेड में घुस के पहले सेटअप कर लिया, जबकि इसको प्रायोरिटी बेस पे किस पे करना चाहिए था, यानी सर ये वाला और ये वाला सबसे पहले बिजनेस और बिजनेस आपस में मिल गए, उसके बाद फिर एचपी को लेके आए, तो ये वाला क्या है, पहले ये चीज आप ऑब्जर्व करिए, सिंपल सा देखिए करना क्या है, आपको एक्चुअल पता होना चाहिए। फिर तो लास्ट में बस एक चार्ट बना रखा है, उसके अंदर बताना है ये यहाँ तक सेटअप करना है, ये यहाँ तक सेटअप करना है, उसके रूल बताने और कुछ ज्यादा है नहीं। पहले ये समझ में आया? यानी सर हम करंट और ये सारे जो मैंने बातें बताई ना आपको अभी, पहले यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए एक एग्जाम्पल और हो जाए, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। एग्जाम्पल टू, एग्जाम्पल टू, एचपी से प्रॉफिट चार लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख। ऐसा क्यों नहीं होगा मैं अभी आपको बताऊँगा। बिजनेस से लॉस जो ब्रैकेट कर रहा हूँ ना, समझ जाइएगा वो लॉस है, मैं लिख नहीं पाया यहाँ पे तो लॉस है। और एचपी टू से प्रॉफिट या लॉस एक लाख, ठीक है सर। यहाँ पे बताइए क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए? आंसर तो पता है सर एक लाख आएगा, लेकिन सबसे पहले जब हम करेंगे तो क्या करें, पहले हम लॉस उसका देखेंगे सेम हेड वाले का। तो हम सॉल्यूशन जो होना चाहिए इसका, एच पी वन से प्रॉफिट और सबसे पहले एच पी टू से लॉस आएगा एक लाख पहले। अब बचा कितना, तीन लाख। अब यहाँ से हम लेंगे बिजनेस, बिजनेस एक लाख का लॉस, तो बचा कितना, दो लाख। दो लाख पे क्या जाएगा, दो ही बचेगा ना, या गलत कर दिया, कहाँ दो आना था, अच्छा बिजनेस का लॉस दो लाख, तो कितने बचे, एक लाख। आप मुझे बताइए अगर मैं ऐसा कर दूँ, आप मुझे बताइएगा अगर मैं ऐसा करूं सर कैसा करोगे? जैसे मैंने करा एचपी, एचपी से प्रॉफिट चार लाख लेस बिजनेस से लॉस बचे दो लाख और फिर एचपी टू से बचा एक लाख। तो क्या दोनों सही है? दूसरे वाला जो मैंने किया ये वाला ये गलत है, क्योंकि इसके अंदर आपने रूल को क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। रूल क्या कहता है सर, सबसे पहले इंट्रा फिर ये वाला सर गलत हो गया, और यहां पे इसी तरीके से ये वाला गलत हो गया। यहां तक समझ में आया? एक स्टेप और आगे चलते हैं। चलिए, इसने कहा स्टेप नंबर वन रूल के according sir step number one first क्या करना है, इंट्रा हेड, नंबर टू फिर करना है हमें inter head, number three balance अगर बचा तो कैरी फॉरवर्ड। इस रूल के अंदर लॉ मेकर ने लिखा ये वाला काम सिर्फ करंट ईयर में कर सकते हो। सर समझा नहीं करंट ईयर में, इसका मतलब once loss carry forward can not be set off from other head. Law maker ने ये वर्ड लिख दिया। सर इसका मतलब एक एग्जांपल देखिए, सब कुछ समझ में आएगा। मैं बात कर रहा हूं दो हज़ार बीस की लॉकडाउन की ड्यूरेशन की। लॉकडाउन में तो पता ही है बिजनेस का हाल बहुत खराब था। हाउस प्रॉपर्टी से कहाँ इनकम, सारे भाग गए थे किराएदार, तो एक लाख रुपए का लॉस। बिजनेस थोड़ा बहुत चला, वैसे चल नहीं रहा था, बस सब्जी का काम चल रहा था उस टाइम, तो बिजनेस से चार लाख का, और इसके बाद बिजनेस के अंदर एक और बिजनेस था मेरा, ये प्रॉफिट है चार लाख का, ये मास्क बना रहा था मैं, तो बस उस टाइम मास्क बनाने का बिजनेस चल रहा था। एक और बिजनेस है जहां से छह लाख रुपए का लॉस हो गया। ये कहानी है हमारा दो हज़ार बीस की। दो हज़ार बीस का सॉल्यूशन मैं पता है कैसे करूंगा। सबसे पहले इंट्रा फिर इंटर दो हज़ार बीस में। तो सबसे पहले भाई बिजनेस दो है तो पहले बिजनेस ले लेते, बिजनेस चार लाख और फिर बिजनेस जो लॉस वाला बिजनेस है छह लाख। इसको नंबर वन दे देते हैं, नंबर वन नंबर टू, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। बचे कितने? दो लाख का लॉस। अब आ जाते हैं एचपी पे, house property. Sir house property में एक लाख का लॉस, तो लॉस लॉस जोड़ के तीन लाख नहीं होना। देखो लॉस प्रॉफिट तो आपका हो सकता है, लेकिन एक बात ये भी याद रखना, लॉस लॉस जोड़ के तीन लाख। तो सर ये हुआ यूं, या एक काम करते हैं ना, एचपी से लॉस ना करके हम प्रॉफिट कर देते हैं, थोड़ा अच्छा सा एग्जांपल बन जाएगा हमारा, ठीक है। ये तो अपने हाथ में हमारे, एक लाख का प्रॉफिट कर दिया, ठीक है, एक लाख रुपए का मैं कहूंगा लॉस किससे हुआ ये,
बिजनेस से।
और कैरी फॉरवर्ड कर दिया एक लाख। ये कहानी थी।
ये ऐसा सब बिजनेस से ही
हाँ नहीं अभी सारे रूल देखेंगे, अभी बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डअप करने दो बस, फिर एक बार रूल चार्ट में समझा देंगे, बात ही खत्म है। चलिए दो हज़ार इक्कीस में पहुंचे, एचपी से प्रॉफिट तीन लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख, बिजनेस से बिजनेस टू से लॉस, या दो ही बिजनेस रखते हैं, ज्यादा नहीं कॉम्प्लिकेटेड करते हैं, अब धीरे धीरे करेंगे कॉम्प्लिकेटेड। ये कहानी है इस बार की। अब सर पिछला लॉस भी आगे सेट ऑफ होना चाहिए, रूल तो यही सीखा है हमने। आंसर आंसर सर एचपी से प्रॉफिट तीन लाख, बिजनेस से लॉस दो लाख, प्रॉफिट बचा एक लाख। अब एक लाख का प्रॉफिट बचा, पिछला लॉस भी है हमारा एक लाख का, तो अगर मैं चाहूं कि मैं यहां से लेस कर दूं लास्ट ईयर बिजनेस लॉस एक लाख और सरकार को इस बार मैं नहीं चल सकता। सिर्फ एचपी बिजनेस यानी इंट्रा हेड में जंप मारने का परमिशन सिर्फ करंट ईयर के प्रॉफिट लॉस में है। यानी सर यहां पे जो आंसर आएगा आपका, इसके अंदर आपको एक लाख रुपए पे तो टैक्स देना होगा, और ये लॉस, क्योंकि अगर यहां पे बिजनेस प्रॉफिट होता है ना, क्योंकि ये वाला जो प्रॉफिट है किसका है और लॉस किसका है पिछले साल का, ये दोनों आपस में सेट ऑफ नहीं हो सकते। लेकिन अगर ये, अभी मैं दूसरे एग्जांपल में ले लूंगा, अगर बिजनेस का होता तो हो जाता। तो सर हमारा फिर से अगेन लॉस हो गया, कैरी फॉरवर्ड कितने का, एक लाख। समझ में आ रहा है यहां तक? चलिए सर दो हज़ार बाईस में आ गए। सर एचपी से, एचपी से प्रॉफिट तीन लाख, बिजनेस से लॉस तीन लाख और बिजनेस से प्रॉफिट छह लाख। ये लॉस है और ये प्रॉफिट है। आंसर छह लाख रुपए आंसर। सर यहां क्या करेंगे सर? सबसे पहले बिजनेस बिजनेस है, बिजनेस बदल देते हैं थोड़ा सा, नहीं चलिए छह लाख रहने दीजिए, कुछ बच्चों ने जीरो बोला तो फिर इसलिए मैं रुक गया। सर बिजनेस से प्रॉफिट लेस कर देंगे, लॉस बिजनेस से कितने, स्टिल प्रॉफिट कितने का, तीन लाख रुपए का प्रॉफिट है। और अब इसमें से हम माइनस करेंगे सर लास्ट ईयर, मैं लास्ट ईयर लिख रहा हूं, वैसे कैरी फॉरवर्ड होता है, कैरी फॉरवर्ड पुराने वाला वो भी माइनस करेंगे। अब प्रॉफिट आ गया, और सर एचपी से प्रॉफिट कितने, तीन लाख। और ये क्या होगा तीन लाख। सर अब पाँच लाख पे आपको टैक्स देना होगा। चलिए सर और एग्जांपल देखते हैं। मैं इसको इधर ले जा रहा हूँ, चिंता मत करना मुझे क्योंकि कैरी करना है। अब आगे सर 2023 में, सर 2023 आ गया या 23 नीचे करें, चलिए 2023 यहाँ करते हैं या इधर ही कर लेते हैं। 2023 सर एचपी से लॉस चालीस हजार। मैं ना 2021 में थोड़ा चेंज कर दूं ताकि मेरा आगे कैरी फॉरवर्ड अच्छे से बन जाए। 21 में मैं पता है क्या चेंज करना चाहता हूं, 21 में मैं चेंज कर सक-, करना चाहता हूं, प्रॉफिट मेरा जो 6 लाख नहीं है, प्रॉफिट को मैं करना चाहता हूं मैं साढ़े तीन लाख। ये 21 में बात कर रहा हूं मैं। अच्छा ये 22 है, हाँ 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 ये 22 है सर। ये कितना है, 2.5 लाख, 3.5 कर देते हैं, 3.5 लाख। तो सर आंसर में बदलाव क्या होगा, ये भी सर 3.5 हो जाएगा। यहाँ पे प्रॉफिट कितने बचेंगे, पचास हजार। लॉस कितने का है, 1 लाख, तो अब इससे सेट ऑफ हो नहीं सकता ये सर, 1 लाख इससे सेट ऑफ होगा नहीं, और एचपी से इसको राइट ही नहीं है सेट ऑफ करने का, ठीक है ना। पचास हजार बचा तो एचपी से तो इसको राइट ही नहीं है सेट ऑफ करने का, समझ रहे हो। यहाँ पे दो ऑप्शन हो सकते हैं, मैं पहले अभी एक करा दूं आपको, फिर दूसरा भी एस्पेक्ट इसका इधर मैं करके दिखाऊंगा क्या हो सकता था। पहले जितना आपको समझ में आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग चलते हैं। चलिए सर यहाँ पे हम सिर्फ माइनस कितना करें, पचास हजार, ये हो गया जीरो। और सर इससे इनकम कितना था, 3 लाख, टैक्स किस पे दे देंगे सर, 3 लाख में। मैं समझा रहा हूं, अभी मैं इसको एस्पेक्ट को लेके आऊंगा। टैक्स प्लानिंग के पर्पज से पहले हमने कौन सा सेट ऑफ किया, इंट्रा, फिर किस पे जाना था हमें, इंटर। यहाँ पे जा नहीं सकते क्योंकि हमारा पुराना लॉस है कैरी फॉरवर्ड। लॉ कहता है सेम हेड होना तो वहां पे आपका इंट्रा और इंटर वाला कॉन्सेप्ट नहीं चलेगा। सेम हेड हो तो पुराना पहले कर लीजिए या अभी वाला कर लीजिए। तो यहाँ टैक्स प्लानिंग के पर्पज से कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। इसका एक और आंसर हो सकता है अगर टैक्स प्लानिंग का हो तो क्या आंसर हो सकता है सर? हो सकता है पहले मैं ले लूं बिजनेस, प्रॉफिट। सर कितने का बिजनेस प्रॉफिट? साढ़े तीन, थ्री पॉइंट फाइव लाख। माइनस कर दूं पहले कैरी फॉरवर्ड लॉस, कितने का? एक लाख, बचा कितना? टू पॉइंट फाइव लाख। अब मैं माइनस करूं business, that is business loss, कितने? तीन लाख। अब कितना बचा? अब ये पचास हजार कौन सा लॉस है? इसी साल का लॉस या पिछले साल का? इसी साल का। अब इसी साल का लॉस है और एचपी का प्रॉफिट भी इसी साल का एक लाख का, कितने का था? तीन लाख का। नाउ टू पॉइंट फाइव लाख के आप टैक्स दोगे। मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, यानी ये वाला देखा जाए तो एक तरीके से गलत हो जाएगा। समझ में आ रहा है? यानी सर मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर पीछे से लॉस आ रहा है ना करंट ईयर में, सबसे पहले उस लॉस को एब्जॉर्ब करिए सेम हेड में से, ताकि कोई दूसरा हेड का इनकम हो तो वहां पे एब्जॉर्ब हो जाए। जो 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 यहाँ है दोनों, यहाँ पे आपको तीन का टैक्स देना है और ये लॉस जो था यहाँ पे इस वाले अगर ऐसे करेंगे ना तो इसके अंदर कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा आपका लॉस कितने का सर, और लॉस की उम्र होती है कि इतने साल के बाद ये लॉस गवर्नमेंट आपको देगा ही नहीं माइनस करने के लिए, ठीक है। जैसे नॉर्मली आठ साल होता है ज्यादा मैक्सिमम, तो आठ साल के बाद कर ही नहीं सकते, कुछ केस में चार भी है। तो आप देखिए तो ये वाला जो ऑप्शन हमने किया है ना, इसको थोड़ा चेंज करके मैंने बोला मैं आगे जा रहा हूँ थोड़ा चेंज करके, तो ये वाला ऑप्शन क्या माना जाएगा? तो इस दोनों एग्जाम्पल को करने के बाद आपको क्या समझ में आया कि जब कभी भी बिजनेस इनकम होगा तो पहले हम कर देंगे प्रीवियस ईयर का लॉस, ताकि हमारा करंट ईयर का जब लॉस बचे ना तो दूसरे हेड से क्या कर पाए हम, सेट ऑफ कर पाए हम। इसलिए तो मैं इस वाले को क्या बोलूं सर, ये वाला हमारा क्या हो गया एक तरीके से गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया। करेक्ट कौन सा माना जाएगा? क्या अब यहाँ पे कोई लॉस कैरी फॉरवर्ड करने वाला है? नहीं है सर। चलिए आ जाइए दो हज़ार तेईस में, फिर से एचपी से प्रॉफिट एक लाख, बिजनेस से बिजनेस से बिजनेस से चार लाख, ये लॉस है सर, ये ये सिचुएशन है। अब क्या होगा बताते हैं, इसका आंसर देखिए।
सबसे पहले inter head sir HP profit एक लाख और सर एचपी टू से वन से, वन से लॉस कितने का, यानी यहाँ बच गए तीन लाख। अब बिजनेस से सर यहाँ भी लॉस, अब यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड होगा एचपी तीन लाख और कैरी फॉरवर्ड होगा बिजनेस, इकट्ठा पाँच लाख नहीं लिख सकते क्योंकि जब अगले साल जाएगा कैरी फॉरवर्ड, अगर मैंने यहाँ पाँच इकट्ठा लिख दिया तो अगले साल तो हम कंफ्यूज हो जाएँगे भाई एचपी में से माइनस करें या फिर, क्योंकि अगले साल जो तीन लाख है ये ढूंढेगा एचपी को सेट ऑफ होने के लिए, और ये दो लाख किसको ढूंढेगा, बिजनेस को। अब इसका कुछ बच्चे ऐसे भी आंसर सोच सकते हैं, सर हम ऐसे कर दें कि ये वाले से पहले इसको सेट ऑफ कर देते हैं एचपी को बिजनेस से, करंट ईयर में तो अलाउड है ना, तो करंट ईयर में अलाउड तो भैया, लेकिन सेम हेड से पहले इंट्रा, फिर जाओगे
Previous previous
नहीं। अब इसके अंदर देखो मैंने क्या रूल देखो क्या ब्रेक हुआ, पहले मैंने कौन सा हेड सेट ऑफ किया, ये लॉस कौन सा है बिजनेस, ये भी क्या है इंट्रा हेड है या इंटर हेड है,
intra.
Intra same head है ना। और यहाँ पे भी क्या कर रहे हैं हम, तो यानी कहीं भी जितने भी एग्जाम्पल लिया कहीं पे मैंने पहले इंटर हेड किया क्या नहीं किया। तो यानी अगर आप इसका आंसर बोलते हो ना सर हम ऐसा करते हैं, मैं बता ही देता हूं आपके मन में कुछ बच्चों के चल सकता है, आप बोल देते हो ना सर हम अगर ऐसा कर लें, कैसा कि हम ऐसा करते हैं एचपी एक लाख और पहले बिजनेस कर लेते हैं, मैं रफली कर रहा हूं, दो लाख का लॉस, एक लाख का लॉस बच गया बिजनेस का, और सर एचपी का लॉस बच गया कितने का, चार लाख। तो बिजनेस लॉस एक लाख कैरी फॉरवर्ड और एचपी चार, पांच ही तो जा रहे हैं, क्या समस्या है सर? समस्या है आपने रूल को ब्रेक कर दिया, यानी पहले क्या होना चाहिए और फिर क्या होना चाहिए, चाहे लॉस हो चाहे, ठीक है ना। यहां तक समझ में आई बात आपको? यानी वंस लॉस कैरी फॉरवर्ड जो मैंने लाइन लिखा है, अरे बहुत छोटा हो गया ये तो, एक घंटे का पता ही नहीं लगता कब चले जाते। देखिए क्या लिखा था, intra head inter head balance carry forward, current year, current year मतलब समझ में आया, जिस साल प्रॉफिट वगैरह कमाया उस साल में तो आप किसी से भी सेट ऑफ कर लो, इंट्रा फिर उसमें इंटर जा सकते हो, लेकिन करंट ईयर में, लेकिन अगर लॉस कैरी फॉरवर्ड है तो वो अदर हेड से सेट ऑफ नहीं होगा। मैं इतने सारे एग्जाम्पल में यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं मैं आपको, ठीक है। चलिए और भी एग्जाम्पल देखें।
सर एचपी लॉस, मैं वहां से 2023 से 2024 पे आ रहा हूं, ठीक है, पीछे 23 में थे ना, 23 से 24 में आ जाएंगे, ठीक है, यही चलेगा तो आप सीक्वेंस कर पाओगे, रजिस्टर में भी ऐसे लिख लेना। 2024 बिजनेस प्रॉफिट, बिजनेस प्रॉफिट 3 लाख, एचपी लॉस 1,50,000, एचपी प्रॉफिट, एचपी प्रॉफिट 2 लाख, ठीक है। पहला बिजनेस प्रॉफिट ये चल रहा है। चलिए इसका आंसर देखिए, हालांकि इतना कॉम्प्लिकेटेड आता नहीं है, मैं तो लिखते जा रहा हूं आपको बस कॉन्सेप्ट। अब बताइए क्या होगा। सबसे पहले हमारा क्या है, पहले बिजनेस को ले लेते हैं, ठीक है। बिजनेस का प्रॉफिट कितना है, 3 लाख। देखिए पहले हम इंट्रा, इंट्रा में हमारे पास पहले क्या बिजनेस के अंदर हमारा कोई लॉस था क्या, 2 लाख का। चलिए पहले इसको सेट ऑफ करते हैं, लेस कैरी फॉरवर्ड लॉस, यानी यहां बचा हमारा 1 लाख। अब सर एचपी प्रॉफिट, एचपी प्रॉफिट कितने का है, और एचपी से लॉस भी है, लेकिन समझदारी क्या है, अगर आपका इंट्रा हेड ही कर रहे हो तो इंट्रा हेड में पहले पुराने वाला कर लो, क्योंकि उसकी लाइफ है। लाइफ क्यों है, क्योंकि करंट ईयर वाला तो कहीं से भी हम मूव कर देंगे, लेकिन पिछले वाला फिर सेम हेड से ही होता है, तो एक थोड़ा सा दिक्कत है। तो मैं सबसे पहले करूंगा कैरी फॉरवर्ड लॉस 3 लाख। अब बचा कितने का, 1 लाख का क्या है ये, तो यानी ये 1 लाख रुपए इससे सेट ऑफ कर दें क्या। अभी एक और लॉस है हमारे पास, एक और प्रॉफिट, प्रॉफिट है लॉस, एक और लॉस पड़ा है क्या, ये 1 लाख रुपए इससे सेट ऑफ कर देंगे, क्योंकि ये वाला लॉस कौन सा है, कैरी फॉरवर्ड। कुछ बच्चे ऐसे ना सोचे कि भाई एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा ये वही वाला लॉस है, रूल यही कहता है, इसी से हिसाब से चलना है लॉ के हिसाब से। मैं तो एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं। तो ये वाला लॉस कौन सा है, पिछला बचा हुआ 1 लाख, ठीक है सर।
यानी सर अब यहाँ बिजनेस से कितना प्रॉफिट पड़ा हुआ है, यहाँ से तो लॉस हो गया, तो एचपी से सेटअप करने के लिए नहीं है। एचपी से एक और लॉस है हमारे पास, करंट ईयर वाला। एग्जैक्टली एचपी से हमारा जो है लॉस कौन सा, करंट ईयर। करंट ईयर में तो कहीं मर्जी जंप मारू मर्जी। तो क्या ये डेढ़ लाख रुपए मैं यहाँ से सेट ऑफ कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं। डेढ़ में से सिर्फ कितना सेट ऑफ कर देंगे, तो ये हो गया जीरो और ये हो गया लॉस। अब हमारा होगा एचपी लॉस कैरी फॉरवर्ड, 2024 वाला कैरी फॉरवर्ड पचास हजार, और एचपी लॉस अलग अलग लिखना होगा, ऐसा नहीं जोड़ देना। 2023 वाला पिछले साल का, 23 वाला आ रहा है ना पीछे से, पीछे से एक दो लाख रुपए था, कितना था, तीन था, यहाँ पे दो एडजस्ट कर पाए तो एक और बच गया इससे, तो ये पिछला 23 वाला कितना, एक लाख। समझ में आई बात आपको या घूम गए? आराम से मन ठंडा करके एक बार शांति से देखिए। कुछ बच्चों को हो सकता है बाद में नोटिंग करने में कंफ्यूजन हो, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको मिटाई देता हूँ और इसको यहाँ ले जाते हैं, ठीक है। अब नोटिंग करने में ठीक रहेगा आपको। ये क्या था, 2.5 लाख, मैं खुद भूल गया। एचपी से प्रॉफिट है नहीं, ये था हमारा तीन साढ़े तीन, एक लाख बिजनेस लॉस, ढाई लाख पचास हजार बचा, पचास से सेटअप करा, ढाई लाख रुपए पे हमें टैक्स देना। इस सारे एग्जाम्पल को ना एक बार ध्यान से आपको नोट करना पड़ेगा रजिस्टर पे। उसके बाद आपको कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया, आप आंसर बिल्कुल भी नोट मत करिएगा, सिर्फ क्या नोट करेंगे आप, क्वेश्चन। क्वेश्चन नोट करके खुद सॉल्व करिएगा और फिर मैच करिएगा, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, हाँ इसका मतलब यही है। तो मैंने देखो 2000 कब से स्टार्ट किया, 20 से, और इसको माइनस प्लस माइनस ऐसे ही बिजनेस चलता रहता है 2000। लेकिन इसके भी कुछ एक्सेप्शन है।
बिजनेस कभी बिजनेस से सेट ऑफ, ऐसा भी टाइम आएगा जब बिजनेस बिजनेस से सेट ऑफ नहीं आएगा। तो मेजरली इसके अंदर एग्जामिनर एक्सेप्शन ही पूछता है कि क्या क्या एक्सेप्शन है। कि जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल ले लेता हूं, आज नहीं करेंगे, आज हम इतना ही करेंगे। तो एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो स्पेसिफाइड बिजनेस को तीन कैटेगरी में बांट दिया गया है, चार कैटेगरी में बेसिकली। एक नॉर्मल बिजनेस, जैसे मैं काम कर रहा हूं, जैसे आप मार्केट में दुकानदार देखते हो, नॉर्मल बिजनेस। एक है specified business. Sir specified business कौन सी है? वो बिजनेस जिसका एक स्पेशल काम होता है। अब स्पेशल काम की बात करूं तो हॉस्पिटल, स्कूल, चैरिटी, ये स्पेशल है जो 35 एडी सेक्शन के अंदर आते हैं। 35 एडी Income Tax पे कभी देखोगे ना, जब पीजीपीबी में देखेंगे तो वहां लिस्ट है इनकी। तो जिनका बिजनेस का बिल्कुल अलग ही होता है, क्योंकि हॉस्पिटल वगैरह जो होते हैं ये बोलते हैं हम जितने भी हॉस्पिटल है सब बोलते हैं ट्रस्टी चला रहा है, उसका मालिक नहीं मिलेगा आपको, स्कूल भी ट्रस्टी। तो ये बिजनेस के लॉस को सेट ऑफ करने के लिए इसी टाइप का बिजनेस चाहिए, वो दूसरे परचून की दुकान से सेट ऑफ नहीं होगा। अगर मान लो एक परचून की दुकान है या फैक्ट्री है उससे सेट ऑफ, तो दो टाइप के बिजनेस हो गए। तीसरा बिजनेस आ जाता है स्पेकुलेटिव बिजनेस, सट्टा बाजारी। आप डेली पैसा लगाते हो आईपीएल में तो that is part of business. Dream eleven खेल रहे हो, बिजनेस है, ठीक है। तो ये सारा क्या है, सट्टा बाजारी। बेसिकली ये इसके अंदर नहीं, मैंने एग्जांपल लिया यहाँ पे स्पेकुलेटिव बिजनेस में रखा हुआ है शेयर बाजार को, और बेसिकली शेयर बाजार के अंदर भी आपका कोमोडिटी वाला पार्ट। कोमोडिटी वाला पार्ट क्या होता है, जिसके अंदर आप without physical movement of goods आप बढ़ा देते हो। तो जब हम पढ़ेंगे तो मैं डिटेल में बताऊंगा क्या होता है। तो बोला गया कमोडिटी वाला जो होगा ना स्पेकुलेटिव बिजनेस, उसको भी ना तो स्कूल वाले से सेट ऑफ करोगे ना तो परचून की दुकान से करोगे, वो उसी टाइप के बिजनेस से होगा। चौथा हॉर्स रेस, आपने देखा होगा, अब तो नहीं लगाते, पहले के मूवियों के अंदर ये एक रहता था कि भाई घोड़े के ऊपर चेतक वही जीतेगा, पैसे लगाओ, तो वो भी क्या था, बिजनेस था एक। तो वो भी एक स्पेशल कैटेगरी का बिजनेस है, तो उसके अंदर भी सेटअप। इसमें आप देखोगे कुछ बच्चे बोलते हैं सर कैमल रेस भी आ सकता है, नहीं, वहां पे हॉर्स रेस स्पेसिफाइड क्या है। कुछ बच्चे बोलते हैं कि एक वो भी होता है, वहां पे भी सट्टा लगता है, जो मुर्गा मुर्गी को, शायद मुर्गे की भी लड़ाई करवाते हैं गांव वगैरह में, मैंने देखा। हाँ, तो वो वो तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफाइड किया गया हॉर्स। चार तरीके का बिजनेस, तो नॉर्मल बिजनेस आपस में होता है, बाकी तीन तरीके का बिजनेस यूनिक है इसलिए अलग होता है। सेम बोला गया भाई सैलरी और बिजनेस से कभी सेट ऑफ नहीं हो सकता सर। क्यों नहीं हो सकता, सबकी कहानी करेंगे। अभी मैं आधी अधूरी बताऊं तो आपको और लगेगा आपको कुछ पता ही नहीं, तो इससे अच्छा कि मैं यहीं पे स्टॉप कर दूं, आप चैप्टर ना समझे, एक क्लास और लगेगा मुझे इस चैप्टर को पूरे को खत्म करने में। आज थोड़ी सी मैंने छोटी क्लास ली है तो इस वजह से। बताइए कोई दिक्कत, क्लियर है यहां तक?
हमने लास्ट क्लास के अंदर क्या स्टार्ट किया था सर? सेट ऑफ और carry forward. Set off and carry forward के अंदर क्या बोला था कि हम एक हेड की इनकम को दूसरे हेड की इनकम से सेट ऑफ अगर करते हैं तो ऐसे सेट ऑफ को क्या बोलते हैं बताइए? एक हेड के सेट ऑफ को दूसरे हेड के सेट ऑफ से अगर हम करते हैं तो ऐसे हेड को क्या बोलते हैं? ये था हमारा एक हेड, तो इसे क्या बोलते हैं हम? इंटर हेड। एक हेड के सेट ऑफ को दूसरे हेड के सेट ऑफ से करते हैं। तो अगर हम करते हैं एक सोर्स के दूसरे सोर्स से सेट ऑफ को तो क्या बोलते हैं हम? इंट्रा हेड सेट ऑफ बोलते हैं। तो ये इंटर हेड और इंट्रा हेड, इसके साथ साथ हमने कुछ एग्जाम्पल भी देखे थे और इंट्रा हेड और इंटर हेड सेट ऑफ देख लिए थे। यानी सर मैं अगर आपके सामने एक क्वेश्चन लिखूं, बड़ी सीधी सी बात है, अगर मैं आपको बोलूं सेक्शन नंबर 70, सेक्शन 70 कहता है intra head set off. Section 70 कहता है intra head set off. Sir intra head set off क्या होता है? मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा रिमाइंड भी करा दूं, जो नए बच्चे होंगे उनको थोड़ा समझ में आ जाएगा। जैसे मेरा बिजनेस है और ये बिजनेस क्लॉथ का है, 5 लाख रुपए का मेरा प्रॉफिट, और एक और बिजनेस है ये मेरा स्टील का है और यहाँ पे मेरा 2 लाख रुपए का हमारा लॉस है। तो हमें जो टैक्स देना है ना वो 3 लाख पे देना है। तो जो ये माइनस कर रहे हैं ना that is called set off. और अगर मेरा लॉस इसकी जगह पे इंस्टेड ऑफ, अगर मैं थोड़ा एग्जांपल चेंज कर दूं यहीं पे, अगर मेरा ये 5 लाख ही है लेकिन लॉस मेरा 6 लाख है, तो यहाँ पे 1 लाख रुपए का लॉस बचा जिसको हम कर देंगे carry forward to the next year. यानी सर लॉ ने ये बताया हमें, लॉ ये कहता है, आ, कुछ बच्चों का रिक्वेस्ट आ रहा है शायद, लॉ हमें ये कहता है सर पासिंग के लिए कौन-कौन से चैप्टर करने हैं भाई, अभी बहुत टाइम है, आप पासिंग आराम से हो सकते हो, मैंने सब कुछ डाल दिए हैं और आप जाके देखेंगे कंटेंट के अंदर कि Income Tax को कैसे पढ़ना चाहिए, कौन से चैप्टर करना चाहिए, सारी वीडियो मैंने डाल दिया है, आप देखेंगे। फिर भी डाउट आता है मैं वॉइस एसएमएस के साथ सभी को कम्युनिकेट करता रहूंगा। सर हम बात करते हैं सर, रूल कहता था सर इंट्रा हेड के अंदर सर सेम ईयर में आप बिजनेस को सेट ऑफ कर सकते हो। अब हम पढ़ने वाले हैं सर इसके एक्सेप्शन, सर इसके पढ़ने वाले एक्सेप्शन, बोर्ड पे ध्यान दीजिए, ये रूल के कुछ एक्सेप्शन है।
सर एक्सेप्शन का मतलब आप सेम हेड से सेट ऑफ ही नहीं कर सकते सर, यानी intra head set off allowed ही नहीं है सेम हेड से। अगर मैं बिजनेस की बात करूं तो बिजनेस में बहुत सारे कैटेगरी था जिसमें से मैं एक एक करके बिजनेस का मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। जैसे बिजनेस की बात करते हैं, बिजनेस के अंदर हम बात करते हैं फॉर एग्जांपल आपका speculative business, speculative business, speculative business. Sir ये स्पेकुलेटिव बिजनेस होता क्या है? और जो मैं आज की क्लास में देखो जो पहले किया था वो तो एग्जाम में वो भी आ सकता है, लेकिन आज करेंगे उसी में से एक क्वेश्चन आएगा आपका, तो आप ध्यान से बिल्कुल सुनिएगा। तो स्पेकुलेटिव बिजनेस क्या होता है, एक एग्जाम्पल मैं लेता हूं आपके सामने, ध्यान से सुनिएगा। मैं बेसिक सा एक एग्जाम्पल लेता हूं। लॉ क्या कहता है, मान लो अभी हाल फिलहाल में आपने कई बार अपने लाइफ में सुना होगा कि इस प्रोडक्ट का शॉर्टेज हो गया, ये नहीं मिल रहा है। और बेसिकली नहीं मिलने से अगर मैं बात करूं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो पॉपुलर है ना वो प्याज का है। कई बार ऐसा हुआ था बीच में, अभी हाल फिलहाल भी हुआ था, प्याज सौ रुपये किलो तक हो गया था, मिलना बंद हो गया था, बहुत रियल मिलने लग जाता है। सर ऐसा क्या होता है कि प्याज हमारा या कोई कमोडिटी प्रोडक्ट बोलते हैं बेसिकली क्या होता है, मान लेते हैं मैं एक वेजिटेबल सेलर हूं, एक वेजिटेबल सेलर, और मैं बहुत बड़े लेवल पे व्यापारी हूं, बहुत ले, बड़े लेवल पे, छोटे मोटे काम नहीं करता मैं, बड़े लेवल पे। और जितने भी सब्जियां हैं वो सब्जियां सारी आती है एक जगह होता है, और उस जगह को हम मंडी का नाम देते हैं, बेसिकली मंडी का नाम देते हैं हम। और मंडी की बात करें तो यहाँ पे दिल्ली के अंदर सबसे फेमस कौन सा है वेजिटेबल के लिए, सबसे क्या आ गया ये, सबसे फेमस है हमारा आजादपुर, ठीक है, बहुत बड़ी मंडी है आजादपुर। लेकिन मैं बोलूं कि यहाँ सौ करोड़ रुपए की डेली टर्नओवर होती है तो नहीं होती होगी, कमी होती है। तो आजादपुर सब्जी मंडी एक बड़ी मंडी है जहां से पूरे ऑल ओवर, मेरा मानना है कि दिल्ली को लगभग लगभग सप्लाई यहीं से ही होता है।
अब यहाँ पे कितने सारे दुकानदार होंगे, बहुत सारे यहाँ पे होलसेलर बैठे हुए हैं, रिटेलर तो कम है, यहाँ बहुत सारे क्या है सर, यहाँ बहुत सारे होलसेलर बैठे हुए हैं। अगर मैं होलसेलर की बात करता हूँ, बहुत सारे होलसेलर बैठे हुए हैं। अब मैंने क्या करा, प्याज की बात करते हैं, अनियन की बात करते हैं, हम प्याज की बात कर लेते हैं सर, कॉन्सेप्ट समझाना है, आलू प्याज पे ज्यादा ध्यान, हम प्याज की बात करते हैं। यहां पे एक लाख किलो, एक लाख किलो, वन लाख केजी प्याज आता है डेली, एक लाख किलो प्याज आता है डेली और वो सप्लाई होता है, धीरे धीरे बिकता है। मैंने इन सभी व्यापारी को फोन किया और मैंने इन सभी को बोला कि भैया मुझे ना प्याज लेना है, तो अवेलेबल होगा क्या? उसने बोला हाँ आने वाला है, सुबह माल आएगा, आप बताइए कितने लेने हैं। मैंने पूछा कि आपके पास माल कब तक आ जाता है? उसने बोला सर दस बजे तक सुबह, वैसे तो अर्ली मॉर्निंग आ जाता है, सुबह छह बजे माल आ जाता है, आप ले जाइए, कितने चाहिए आपको, दस बीस पचास किलो बताइए। मैंने बोला कि मंडी के अंदर मुझे करीब एक डेढ़ लाख किलो तक का प्याज चाहिए, डेढ़ लाख किलोग्राम प्याज चाहिए मुझे। मैंने ऑर्डर किया और मैं एक बहुत ही मान के चलो मंडी से हमेशा डील करता हूं, तो मेरी इतनी रेपुटेशन है कि मेरे बोलने पे वो मान जाएंगे। बोला सर डेढ़ लाख किलो तो ज़्यादा हो जाएगा, डेली मार्केट का कंजम्पशन एक खपत एक लाख किलो तक आता है। मैंने बोला एक लाख किलो कब तक आप अवेलेबल? बोला हाँ अवेलेबल हो जाएगा। मैंने बोला सारे जितने भी एक लाख किलोग्राम प्याज है वो आप रख लीजिए, मैं पेमेंट आपको इवनिंग तक आके करता हूँ, शाम तक कर देता हूँ मैं आपको पेमेंट, या मैं दो दिन बाद आऊंगा, आप अपने पास रखिए, दो दिन में खराब थोड़ी ना हो जाएगा, मेरी इतनी गुडविल तो है ही, आप जानते ही हैं मुझे, तो आप रखिए, मैं दो दिन के अंदर आपके पास आता हूँ और अपना सारा सामान ले जाऊंगा, जो भी रखने का खर्चा हो जाएगा ना वो मैं दे दूंगा आपको, खर्चे की चिंता मत करिए। कैसे रुपए किलो पड़ेगा? उसने बोला सर इतना आप सारा ही ले रहे हैं तो भाव क्या है? भाव सिंपल सी बात है सर, पंद्रह रुपए किलो आपको पड़ेगा। नेक्स्ट डे आया, नेक्स्ट डे भी कॉल किया मैंने, मैंने बोला कि और प्याज मिल जाएगा क्या? उसने बोला हाँ मिल जाएगा, आपके पहले वाला भी स्टॉक रखा हुआ है। मैंने बोला कि एक लाख किलो और स्टोर कर लो। फिर से पंद्रह पंद्रह रुपए किलो मेरे को मिल गया। दो दिनों तक मार्केट में कहीं पे प्याज नहीं है, पूरे इन दिल्ली के अंदर प्याज है ही नहीं।
और जब पूरे दिल्ली में प्याज नहीं है तो हर कोई डिमांड कर रहा होगा सब्जी वाले के पास, भाई प्याज नहीं आया क्या? बोला नहीं प्याज नहीं आ रहा। किसी के पास अगर पुराना पड़ा हुआ है थोड़ा बहुत चार पाँच किलो बचा हुआ, तो वो पहले तो उसने बीस रुपए किलो बिका, तो बीस रुपए में भीड़ लग गई, उसने बोला भाई खत्म हो गया। फिर थोड़ा निकाला तीस, तीस में भी भीड़ लग गई उसके पास, क्योंकि मार्केट में है ही नहीं। उसने पचास रुपए किलो बेचा तो पचास रुपए किलो भी क्या हो जाएगा, बिक जाएगा उसका। तो तो ऐसे देखा जाए तो अब मेरे पास इन सभी डीलर के कॉल आने लग गए, बोले भैया आपका मैंने प्याज रख रखा है, सारे कस्टमर मेरी जान खा रहे हैं, बोल रहे भैया किसका रखा हुआ है, मुझे दे दो, मुझे दे दो। मैंने बोल दिया है कि बिक गया, लेकिन मान रहे नहीं, अपना आप सामान यहाँ से ले जाइए, नहीं तो परेशान कर रहे हैं हमें ग्राहक आके। मैंने पूछा कि अच्छा परेशान कर रहे हैं, कित, कितने रुपए किलो? बोल रहे हैं कि वो तो पता नहीं, बोल रहे हैं कि बीस, आप पच्चीस रुपए तीस रुपए किलो भी दे दो तो, लेकिन मैंने तो आपको बेच दिया है तो मैं कैसे दे सकता हूँ। मैंने कहा एक काम करो, आप मेरे लिए एक छोटा सा काम कर दो, मैं थोड़ा सा लेट हो रहा हूँ आने में, आप बड़ी सीधी सी बात है, एक छोटा काम करो, कोई भी आए ना मांगने के लिए तो उसे मना मत करो, आप इसको ना पच्चीस रुपए किलो ना बेच देना, मैंने भी बेचना ही है, आप पच्चीस रुपए किलो बेचो, पांच रुपए मैं आपको कमीशन दूंगा, चिंता मत करो, पांच रुपए मैं आपका भी दे दूंगा आपको, बस रख के, वैसे भी पहले तो कमा ही रहे हो ना, पंद्रह रुपए किलो बेचा है तो मुझे कमा ही रहे हो, पांच रुपए और ले लेना जो भी है, यानी मैं आपको बीस रुपए किलो के भाव से पेमेंट कर दूंगा आते ही, और आप पच्चीस रुपए किलो बेचो। मंडी के अंदर उसने अनाउंसमेंट कर दिया कि भाई पच्चीस पच्चीस रुपए किलो प्याज बिक रहा है, तो सारा प्याज इंस्टेंटली, क्योंकि जब किसी चीज का शॉर्टेज होता है ना तो घर वाले क्या करते हैं, एक किलो की जगह पे चार किलो खरीद लेते हैं। जैसे लॉकडाउन के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी थी, लोगों ने बहुत ज्यादा ज्यादा खरीद लिया, तो कहानी यही आई। तो जैसे ही अब मेरे पास दो दिन का स्टॉक पड़ा हुआ है तो वो एक दिन में, एक घंटे में ही, दो घंटे में सारा बिक गया। सभी डिस्ट्रीब्यूटर को बोला मैंने कि भैया मैं प्याज लेने के लिए आ रहा हूँ। बोला प्याज लेने के लिए आ रहे हो, प्याज तो खत्म हो गया। मैंने बोला अच्छा प्याज खत्म हो गया, कितने प्याज बेचे? उसने बोला सर आपने ही बोला था दो लाख किलो थे, सारे प्याज बिक गए, दो लाख किलो प्याज बिक गए। मैंने बोला कितने रुपए? उसने बोला आपने पच्चीस रुपए बोला था, हमने पच्चीस बेचा है। मैंने बोला अच्छा आपने मुझे दिया था पंद्रह और पांच रुपए मैंने प्रॉमिस किया था, मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, तो आपके हो गए बीस, तो दो लाख किलो आपने बेचा था तो बीस रुपए काट के फिर भी पांच रुपए बचते हैं, तो पांच रुपए के हिसाब से दो दस लाख रुपए मेरे अकाउंट में डलवा दीजिए आप, क्योंकि पैसा तो इन्हीं के पास है पच्चीस रुपए किलो के हिसाब से। इनका बनता कितना था, पंद्रह मुझे दिया था, पांच मैंने कमीशन ऑफर किया था तो बीस, तो इसने पच्चीस रुपए से सब बेच दिया तो पांच रुपए मेरा था, तो मैंने बोला पांच रुपए एक किलो पे मेरी कमाई हो रही है, दो लाख किलो पे कितने होंगे, दस लाख रुपए, दस लाख रुपए मेरे अकाउंट में जमा करवा दीजिए। दैट इज ब्लैक मार्केटिंग जिसे हम कई बार बोलते हैं। अब यहां पे देखो मैंने दस लाख रुपए कमा लिया, और ये मेरा इंटेंशनली, मैं प्याज खरीदता नहीं इसको, मुझे पता था कि मैं अगर इसको होल्ड कर दूं ना दो दिन तक, तो दो दिन तक जैसे ही मैं होल्ड करूंगा ना तो ऐसी कहानी आएगी, सिचुएशन आएगी। मैंने एक रिस्क लिया और दो दिन होल्ड करने में क्या, मैंने दो दिन होल्ड करके थोड़ा बहुत माहौल बनाया और मैंने उसको दस लाख रुपए कमा लिया। तो जो ये कमाई है ना, ये कमाई रेगुलर नेचर की होती है कई लोगों की।
इसको बोलते हैं स्पेकुलेटिव इनकम। जो मैंने 10 लाख रुपए कमाया है ना, ये स्पेकुलेटिव। सर स्पेकुलेटिव इनकम वो इनकम होता है जो हम कमोडिटी में डील कर रहे हैं, लेकिन without physical movement of goods, मतलब सामान को बिना खरीदे और बिना बेचे आप पैसे कमा लेते हो, तो उसको क्या बोला जाता है, हमारा स्पेकुलेटिव इनकम बोला जाता है। ऐसा ही हमारा होता है शेयर बाजार के अंदर। शेयर बाजार के अंदर भी एक डेरिवेटिव का भी कॉन्सेप्ट होता है, आगे आप पढ़ोगे। और इसी तरीके से आपका होता है, जैसे मान लेते हैं, मैं सिंपल सी बात करूं, गोल्ड की बात करता हूं। गोल्ड आज पचास हजार रुपए तोला है। अगर आपको गोल्ड खरीदना है ना, तो गोल्ड खरीदने के लिए आपके पास अगर मान लो, सपोज करो, मैं अगर बात करूं, आपके पास अगर एक लाख रुपए है ना, तो आप सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो। जबकि एक लाख रुपए में कितने तोले गोल्ड आएंगे आपके पास? दो तोला। लेकिन आप कितना खरीद सकते हो? सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो। अगर आप सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो, मेरे को सिर्फ एक लाख देना, और बाकी बोला कि जितना बाकी का बैलेंस बच गया ना, आप महीने के एंड तक दे दीजिएगा। मैंने एक लाख रुपए एक टोकन मनी दिया, सौ तोला गोल्ड मेरे नाम पे हो गया। इसी तरीके से क्या होता है, मैं बहुत सारा जब गोल्ड खरीद लूंगा कम पैसे देके ज्यादा, मार्केट में क्या हो जाएगा, शॉर्टेज। मेरे को गोल्ड दिया नहीं है उसने, बोला अगले महीने पैसे दोगे, अगले महीने ले जाना। ये सारा ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक वे में ट्रांजैक्शन होता है, जिसे हम कमोडिटी मार्केट भी बोलते हैं, एमसीएक्स भी बोलते हैं जिसको हम। एक होता है हमारा एनएससी, एक होता है हमारा एनएससी तो हो जाता है हमारा शेयर बाजार के लिए, उसके साथ हमारा कमोडिटी होता है जिसे बोलते हैं एमसीएक्स, एक होता है एनसीडीएक्स। ये दोनों स्टॉक मार्केट के अंदर चलते हैं। तो यहाँ पे सट्टा बाजार ही चलता है। तो मैं कह सकता हूं एक तरीके से मैंने सट्टा जुआ ही खेला वहां पे। तो ऐसे इनकम को बोलते हैं स्पेकुलेटिव है, ये हमारा बिजनेस ही। तो बोला गया sir speculative business, sir business अगर देखा जाए गवर्नमेंट के नजरिए से तो पब्लिक के भलाई के लिए तो नहीं लग रहा। तो बोला गया स्पेकुलेटिव बिजनेस क्योंकि ये एक्चुअल में बिजनेस इनकम है, ये है हमारा business income, but can not be set off, can not be set off from other business income. यानी सर ये जो हमें लॉस दे रखा है, स्पेकुलेटिव लॉस हुआ, तो ऐसे लॉसेस हमारे बिजनेस लॉसेस हैं। यहां पे तो सर सुनाया आपने कि एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से सेट ऑफ हो जाता है, सेम हेड का हो तो बिल्कुल ट्रू है, लेकिन इसके भी कुछ क्या सीख रहे हैं हम, एक्सेप्शन सीख रहे हैं सर। एक्सेप्शन के अंदर अगर स्पेकुलेटिव बिजनेस से लॉस हुआ तो वो सिर्फ सेट ऑफ होगा सेम स्पेकुलेटिव बिजनेस से ही किसी तरीके से, ना कि किसी अदर बिजनेस से। सेम का मतलब मेरा शेयर बाजार में सट्टा बाजारी कर रहा हूं, वहां से लॉस हो गया, और दूसरी तरफ मैंने क्या करा, कमोडिटी के अंदर मैंने कोई सट्टा लगाया, वहां से प्रॉफिट हो गया, तो आपस में क्या हो सकता है, सेट ऑफ हो सकता है। सर अगर इसका सेट ऑफ नहीं कर पाए तो आपको क्या होगा सर, आपको होगा लॉस। लॉस अगर हुआ तो लॉस को आप क्या करोगे, लेकिन लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने के लिए कंडीशन रखा हुआ है सर इन्होंने कि आपको आईटीआर फ़ाइल करना होगा। आईटीआर आपको फ़ाइल करना होगा सर। आईटीआर फ़ाइल का क्या डेट होता है हमारा? इकतीस तारीख होता है, इकतीस जुलाई, इकतीस सात तक आपको आईटीआर फ़ाइल करना होगा। अगर आपने आईटीआर फ़ाइल ही नहीं किया तो आप लॉस को भी कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। आपका किस्मत इतना खराब चल रहा है कि लगातार कई सालों तक आपको लॉस जा रहा है, तो आपका हर साल का लॉस ना एक अपने आप में अलग इंडिविजुअल माना जाता है। इस लॉस को कब तक कैरी फॉरवर्ड करेंगे सर? अगर लॉस हो गया, हमें प्रॉफिट हुआ ही नहीं आने वाले 20 साल 30 साल तक, तो क्या ये लॉस कैरी फॉरवर्ड होता जाएगा? नहीं। इस लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने की एक एज है, सिर्फ और सिर्फ चार साल तक। अगर चार साल तक आप इसको सेट ऑफ कर पाए तो ठीक है, अदरवाइज आपका ये लॉस क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इस लॉस को आप कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर पाएँगे, ठीक है, इस लॉस को भी कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ तक बात समझ में आया? तो स्पेकुलेटिव बिजनेस लॉस कौन सा होता है? वो लॉस जिसके अंदर हम प्रॉफिट तो कमा लेते हैं या फिर लॉस हो जाता है, जिसके अंदर गुड्स का हम फिजिकल मूवमेंट नहीं करते हैं। इस लॉस को दूसरे बिजनेस के, वैसे क्या था रूल 70 कहता है सर सेम हेड में सेट ऑफ कर लो, लेकिन एक्सेप्शन आ गया सर, बिजनेस के लॉस को, ऐसे बिजनेस के लॉस को किसी अदर बिजनेस से सेट ऑफ नहीं होगा, इसकी आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी है। लाइफ कितनी है इसकी सर? चार साल। पहला एक्सेप्शन हमने यहाँ पे कर लिया। सर सेकंड एक्सेप्शन पे आते हैं, Exception number two, specified business. Sir specified business कौन से हैं? वो बिजनेस जिनका ना बिल्कुल अलग ही काम करने का तरीका होता है, बिल्कुल अलग, जैसे होटल, जैसे आपका कोल्ड हाउस एग्रीकल्चर के लिए। कोल्ड हाउस क्या होता है, जैसे आप देखते हो ना सामान को रखते हैं, वेयर हाउस होता है, तो इसका भी बहुत बड़ा काम होता है जहां पे वो फ्रीजर, डीप फ्रीजर जिसे बोलते हैं, सामान रखते हैं, वेजिटेबल वगैरह, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को, एग्री कमोडिटी, क्योंकि आप देखते हो ना कई बार सामान बहुत दिनों तक खराब नहीं होता, तो वहां पे रखा जाता है। तो जिनका ये बिजनेस ही होता है किराए पे देते हैं, तो ऐसे बिजनेस को बोला गया कि भाई तुम्हारा बिजनेस बड़ा यूनिक बिजनेस है, ये स्पेसिफाइड आपका एक बिजनेस है। तो यहाँ पे भी बोला गया कि अगर कोई स्पेसिफाइड बिजनेस होगा तो इसका भी स्पेसिफाइड बिजनेस को सेम लाइन लिखा गया है यहाँ पे, क्या लिखा गया सर कि इस तरीके का बिजनेस के लॉसेस को Business income but can not be set off from other business. Sorry मैंने बिजनेस इनकम लिख दिया, बिजनेस लॉस लिखना था मुझे, ये थोड़ा सा गलत हो गया। हमारा बिजनेस लॉस की बात चल रही है तो लॉस पे चलेंगे, ठीक है ना। सेम लाइन मैंने यहाँ लिख दिया। सर क्या है हमारा यहाँ पे? बिजनेस लॉस। बिजनेस लॉस इसके अंदर स्पेसिफाइड बिजनेस के अंदर क्या आता है आप देखेंगे वहाँ पे जाके तो 35 एडी है सेक्शन, 35 एडी में सेक्शन लिस्ट है और इसके अंदर आपका स्कूल भी आ जाता है, आपका कुछ ऐसे बिजनेस जो मान के चलो बहुत जरूरी है, तो इस टाइप के बिजनेस को कहते हैं। तो इसके लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने के लिए भी आपको आईटीआर आपको फाइल करना है। अगर आपने आईटीआर फाइल ही नहीं किया तो सर भूल जाइए आपका लॉस कैरी फॉरवर्ड होगा। सर इसकी लाइफ क्या है, लाइफ क्या है इसकी, यानी कितने सालों तक आप इस लॉस को कैरी फॉरवर्ड, यहाँ पे आपका कितने सालों तक जाएगा, हर किसी के लिए नॉर्मली ना 8 ईयर है, ठीक है, हर किसी के लिए कितना है 8 ईयर। लेकिन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके लिए अनलिमिटेड भी है, उसमें से एक ये है स्पेसिफाइड बिजनेस जिसके लिए अनलिमिटेड है, एक अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है। इसके लाइफ को मैं बाद में लिखूँगा, एक बार थोड़ा सा चेंजेस आया हुआ है, आप सिर्फ इसमें ये रखिएगा। दूसरा एक्सेप्शन कौन सा, स्पेसिफाइड बिजनेस 35 एडी सेक्शन देखना चाहते हैं ना, क्या आता है सर सेक्शन 35 एडी सेक्शन क्या आएगा आपका, 35 एडी आएगा। यहाँ तक देखिए कोई डाउट? कौन सी क्लास के लिए?
सर स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉस कितने ईयर कैरी, अभी मैं बता देता हूं, रुक जाइए रुक जाइए, पहले हम बात करते हैं स्पेसिफाइड का, मैं अभी बता दूंगा। थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है, थोड़ा अमेंडमेंट आया हुआ है, हाउस प्रॉपर्टी में भी अमेंडमेंट था, तो एक बार हम देख के कर लेंगे अभी। सर सेकंड स्पेसिफाइड के बाद सर तीसरा हॉर्स, बेसिकली ये है owing and maintaining, owing and sir ये भी बिजनेस था हमारा, स्पेसिफाइड स्पेकुलेटिव बिजनेस था। और मैं अगर होटल की बिजनेस की बात करूं तो वो भी हमारा बिजनेस ही है। एक कई लोगों का ऐसा काम होता है ओइंग एंड मेंटेनिंग, मतलब घोड़े को ट्रेनिंग देना, तैयार करना, तो वो भी एक तरीके का बिजनेस होता है जो कि पार्टिसिपेट करता है किसमें, हॉर्स रेसेस के अंदर। तो अब तो रेसेस का इतना ट्रेंडिंग मैं तो कभी गया नहीं, ना मैंने कभी देखा, तो मुझे तो पता नहीं है। दिल्ली के अंदर भी वैसे एक जगह है जहाँ पे बोलते हैं कि होता है, और मुंबई के अंदर कुछ जगह है जहाँ पे ये ट्रेंडिंग में रहता है, जहाँ पे बेट मतलब लोग बाग क्या करते हैं, सट्टा लगाते हैं एक तरीके से। तो जो वो जो वहाँ पे जो भी हॉर्स है उस हॉर्स को ट्रेन करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन होता है वो, तो उनके बिजनेस से भी लॉसेस हो सकता है। तो ऐसे बिजनेस से अगर लॉसेस हुआ तो ये बिजनेस भी एक यूनिक बिजनेस है। तो अगेन कहा जाएगा कि सर अगर ऐसे बिजनेस से लॉसेस हुआ तो इसका जो लॉस होगा उस लॉस को अगर आप चाहते हो ना कि सेट ऑफ कर लो तो दैट इज नॉट पॉसिबल। उस लॉस को सेट ऑफ करने के लिए नहीं किया जा सकता। अगेन मैं सेम लाइन रिपीट करने जा रहा हूं कि business loss but can not be set off from other business income. यानी सर अगर ओइंग एंड मेंटेनिंग का लॉस हुआ और अगर स्पेसिफाइड बिजनेस से प्रॉफिट हुआ, दोनों को सेट ऑफ कर ले क्या? नहीं कर सकते सर। सर अगर ओइंग और मेंटेनेंस का हुआ और स्पेकुलेटिव का हुआ प्रॉफिट तो दोनों को सेट ऑफ कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। ये क्या देख रहे हैं हम, एक्सेप्शन केस देख रहे हैं। एक्सेप्शन था हमारा, ये क्या था हमारा, देखिए अभी तो ये चला हमारा सिर्फ बिजनेस के लिए, और भी एक्सेप्शन केसेस है, पहले यहां तक देखिए। आ, बच्चे कह रहे हैं मे बी नो लिमिट, हाँ मैं उसका बता रहा हूँ, इसका लाइफ का नो लिमिट है, अनलिमिटेड टाइम तक करा जाता है, कुछ अमेंडमेंट है वो एक बार देख लेंगे थोड़ा सा। सर इसके, इसके लिए लाइफ क्या है, आईटीआर फाइल करना है sir, yes sir ITR file करना है, और इसके लिए जो लाइफ है सिर्फ चार सालों का दिया हुआ है, इसके लिए लाइफ दिया हुआ है चार साल।
सर इसमें से ना एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा आपका कि ओइंग एंड मेंटेनिंग का मेंटेनिंग, या फिर आपका बोला जाएगा स्पेसिफाइड बिजनेस क्या होता है, इसको एक्सप्लेन करिए, इसके लॉस को सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड करने के रूल बताइए। तो मैं लिखूँगा उसके अंदर आपका स्पेसिफाइड बिजनेस वो बिजनेस होता है या स्पेकुलेटिव बिजनेस वो बिजनेस होता है जो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखवाया है। इसको कैरी फॉरवर्ड करने के लिए आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी है। आफ्टर आई, अगर हमने आईटीआर ड्यू डेट के बाद फाइल किया तो can not be loss carry forward. साथ के साथ इसकी एक लाइफ है, इसको हम कितने आगे सक्सीडिंग ईयर तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, जो कि मैंने लिखा चार साल या नो लिमिट है, वो लिखना पड़ेगा यहाँ पे सारा। एक टेबल के थ्रू भी मैं समझा दूँगा, अभी हम देख लेंगे। पहले यहाँ तक कोई दिक्कत है, यहाँ तक सब समझ में आ रहा है, हम सीख के आ रहे हैं, पता है ना आपको। सेक्शन इकहत्तर कहता है सर, इन सभी के सेक्शन अलग है, मैं सेक्शन मेंशन नहीं करता क्योंकि बच्चे फिर थोड़ा कंफ्यूज ना हो जाए। मैं कह रहा हूँ सेक्शन सेवेंटी यहाँ लिख दिया कि बोला गया इंट्रा हेड सेट ऑफ। कल सो आपने सर यही सीखा था कि सेम बिजनेस की इनकम को बिजनेस की इनकम से सेट ऑफ किया जा सकता है कभी भी, लेकिन उसमें भी एक्सेप्शन आ गया sir, same source of income same head से सेट ऑफ नहीं हो रहा, कुछ ये एक्सेप्शन है जैसे स्पेकुलेटिव या स्पेसिफाइड या हॉर्स रेस का। सर और क्या क्या हो सकता है, चलिए आगे आते हैं। कितने हमारे एक्सेप्शन हो गए यहाँ, कितने हो गए, चौथे पे आ जाते हैं। Lottery income, sir lottery income, और यहाँ पे कुछ और वर्ड है क्रॉस पजल इनकम या कार्ड गेम, इस तरीके का जो इनकम, जैसे कि आप इसके अंदर आप आईपीएल भी रख सकते हो, इसके अंदर आप और भी जो कि सट्टा लगता है जहाँ पे उसे भी रख सकते हो। हालाँकि ये बिजनेस नहीं है, लेकिन आपका ये बोला गया कि ये जो इनकम है ना, कई लोगों का व्यापार भी रहता है, ये जो इनकम है ना, ये हमेशा इसका अगर लॉस हुआ तो can not be set off and, ध्यान देना, और can not be carry forward. Sir इसके लॉस को ना तो आप सेट ऑफ करेंगे और ना ही कैरी फॉरवर्ड करेंगे, यानी आपका लॉस हो गया तो हो गया। इसके ऊपर ना गवर्नमेंट क्या चाहती है कि गवर्नमेंट थोड़ा सा चाहती है स्ट्रिक्टनेस दिखाना। मान लेते हैं आपने कार्ड खेला, कार्ड समझते हो ना, ताश खेलना, ठीक है ना, आपने ताश खेला, ताश खेलने में देखा है कि बहुत लोग पैसे कमा भी लेते हैं, कैसीनो वगैरह में जो खेल के आ रहे हैं उसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है। लॉटरी कौन सा होता है, दिल्ली के अंदर तो लॉटरी नहीं है, लेकिन मुंबई में शायद अभी भी लॉटरी चलता है, और कई जगह तो मूवी में भी इसका जिक्र किया गया कि दस रुपए का लॉटरी निकलता है और दस रुपए में फिर एक करोड़ रुपए बन जाते हैं कई बार, लेकिन वो जिन जीवन में बहुत कम ही टाइम आता है, पता चलता है दस के एक करोड़ बनाने में हमारे दो करोड़ भी चले जाते हैं।
तो सर ऐसे चीजों को ना गवर्नमेंट बैन करना चाहती है। क्यों बैन करना चाहती है सर? गवर्नमेंट का इंटेंशन है कि भैया इससे लोगों का घर बर्बाद हो रहा है, और ये बड़े लोग नहीं करते ज्यादा, छोटे तबके के लोग करते हैं, क्योंकि उनको करोड़पति जल्दी बनना है। जो बड़े ऑलरेडी करोड़पति है वो क्यों खरीदेंगे लॉटरी, बोलेंगे अपने बिजनेस पे ध्यान देंगे हम। तो ज्यादा से ज्यादा दिक्कत छोटे लोगों को आ जाती है, लेकिन फिर भी कई लोग इसके अंदर इन्वॉल्व रहते हैं। तो बोला गया भैया पनिशमेंट देंगे। जैसे मान लो दिवाली आया, कई लोगों को तो ऐसा होता है, पता नहीं मैंने देखा है कई, अब तो कम ट्रेंडिंग हो गया, दिवाली है, वैसे गांव रूरल एरिया में चलता है, दिवाली है तो भैया ताश खेलना पक्का है, होली है तो पीना पक्का है, मतलब ट्रेंड है, एक चीज ना डिसाइड कर रखा है कि इस टाइम पे ये काम हमें करना है। अब दिवाली है, उसने क्या करा भैया, दिवाली के अंदर सबसे पहले तो कार्ड खरीद के लाया, और कार्ड खरीद के लाया, कार्ड मान लेते हैं सौ रुपए का खरीदा उसने, और कार्ड खेलने भी लगा, तो कार्ड खेलने के बाद उसने जीत लिया, विन कर लिया। सर कार्ड खेलने के बाद उसने पांच सौ रुपए कमा लिए। अब पांच सौ रुपए कमा लिए, गवर्नमेंट बोलता है अच्छा आप गलत काम कर रहे हो, लेकिन हम आप टैक्स दोगे तो हम मान लेंगे आप सही काम कर रहे हो। आपका पांच सौ रुपए की इनकम है, तो नॉर्मली बोला जाता है कि भैया जब कभी भी आप इनकम कमाते हो तो उस इनकम को कमाने में जो भी एक्सपेंसेस लग जाते हैं उस एक्सपेंसेस को उस इनकम में से माइनस करिए, नेट करके आप क्या करिए उस पर टैक्स दीजिए। गवर्नमेंट आपने बोला सर मेरा प्रॉफिट कितना है पांच सौ का, माइनस कर देते हैं, मैंने क्या खरीदा, कार्ड खरीदा था, यानी ताश की गड्डी खरीदी सौ रुपए का, तो मेरा प्रॉफिट कितना हुआ चार सौ। गवर्नमेंट ने बोला नहीं ऐसा नहीं होता, आपकी इनकम बहुत यूनिक इनकम है तो आपको ये नहीं करने दिया जाएगा, और ये कितना रहेगा आपका पांच सौ रुपए रहेगा। और पांच सौ रुपए का साथ साथ बोला सर मेरी इनकम पांच लाख रुपए से नीचे है, मैं इंडिविजुअल हूं, सत्तासी ए, आपको याद होगा ये सेक्शन भी पढ़ाया था आपने और बताया हुआ है। उसने बोला भैया कुछ नहीं मिलेगा आपको, पांच सौ रुपए पे सीधा तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा और आपके लिए कोई बेनिफिट नहीं अवेलेबल है। तो यानी तीस परसेंट टैक्स जाएगा, कोई खर्चा माइनस भी नहीं कर सकते, ये स्पेशली प्रोविजन है इस तरीके से। तो कह, कहा गया था वैसे एक सोर्स से इनकम की दूसरे सोर्स से लॉसेस को सेट ऑफ, तो ये इतना आ, मतलब कि स्ट्रिक्ट प्रोविजन बनाया गया कि आप लॉस को सेट ऑफ तो भूल जाओ, कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर सकते। आप मान लेते हैं कि आपने दिवाली पे सेम एक ही साल में दिवाली होली आता है, अलग अलग साल में आता है, एक ही साल में दिवाली पे आपने खेला पांच हजार रुपए जीत गए, और होली पे आपने दो हजार रुपए का नुकसान कर लिया, तो नेट में देखा जाए तो तीन हजार कमाए ना, गवर्नमेंट बोलेगा भैया नुकसान तुम्हारा है, प्रॉफिट प्रॉफिट हमारा है, तो जो पांच हजार रुपए पे आपने पैसे कमाए उस पांच हजार पे तीस परसेंट का सीधा क्या दे दो, टैक्स दे दो। और ये लीगली कैसीनो वगैरह में यही होता है, पहले ही वो टैक्स काट के आपको पैसे देते हैं। अब जो सामने आसपास देखा होगा पार्क वगैरह में खेलते रहते हैं, उनको तो पता ही नहीं चलता गवर्नमेंट को, तो उस इनकम पे ध्यान नहीं देना, क्योंकि अगर वो पकड़े जाते हैं तो जेल चले जाते हैं। और कैसीनो में जाओगे आप खेलने, ताश खेलने ही जाओगे, देखो एक पार्क में बैठ के खेल रहे हो ताश, अब पुलिस वाले आएंगे उठा के ले जाएंगे आपको। एक कैसीनो में जा रहे हो आप ताश खेलने के लिए, पुलिस वाले बाहर बोलेंगे खड़े रहेंगे कि किसी के साथ कोई दिक्कत ना हो जाए। दोनों जगह सेम है, फर्क ये वहां पे लीगल तरीके से गवर्नमेंट को टैक्स दिया जा रहा है, ये टैक्स नहीं देंगे तो मारो इनको, पार्क में जो खेल रहे हैं। तो ये कहानी है। तो सर एक ये भी एक्सेप्शन हमारा केस है, ये भी क्या है हमारा एक एक्सेप्शन केस है। सर अगला पांच, एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्टेड इनकम या एग्जेम्प्टेड, मैंने एक नॉर्मली प्रॉपर सेटिंग नहीं बैठ रही था, मैंने बोल दिया सर इसका लाइफ अगर पूछोगे लाइफ कितनी है सर, जीरो ईयर की लाइफ है, इसकी कोई लाइफ नहीं है, ठीक है ना। एक आ गया क्या हमारा सर एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्टेड क्या आया, एग्जेम्प्टेड हमारा इनकम, जैसे एग्रीकल्चर इनकम हिंदुस्तान में कहा जाता है कि किसान भगवान के समान है, किसान जो भी पैसा कमाएगा उसके ऊपर टैक्स नहीं लिया जाएगा, लेकिन किसान किसे कहेंगे उसकी भी डेफिनेशन एग्रीकल्चर में गिवन है, हर कोई किसान नहीं बन जाता। तो बोला गया सर किसान की इनकम पे हमारा होगा ही नहीं। किसान ने क्या करा, मान लेते हैं इसके टमाटर का बिजनेस है, टमाटो का बिजनेस है इसका, और बिजनेस के अंदर इसने क्या करा, खर्चा किया, पहले बेचा इसने पांच लाख रुपए का और इसके ऊपर एक्सपेंस करा था इसने, एक्सपेंस क्या होगा, वही बेसिक एक्टिविटी जो होता है हमारा, बोइंग का, सीडिंग का, जो भी सारा काम है वो सारा काम है, और वहां पे छह लाख का खर्चा आ गया, किसान का एक लाख रुपए का क्या हो गया, लॉस हो गया। और यहाँ पे किसान का एक बिजनेस और है सर, किस चीज का बिजनेस है, क्लॉथ का, और क्लॉथ का बिजनेस कितने का है सर, और उससे प्रॉफिट आया तीन लाख रुपए। किसान कहता है कि सर एक बिजनेस से मेरा नुकसान हुआ, दूसरे बिजनेस से मेरा फायदा है, अगर मेरा तो दो लाख रुपए मुझे क्या देना चाहिए टैक्स। तो गवर्नमेंट कहता है भाई ये वाला इनकम तो आपका पूरा अगर पांच लाख भी इनकम कमा लेते तब भी हम आपसे टैक्स नहीं लेते, क्योंकि ये तो कौन सा इनकम है, एग्रीकल्चर इनकम, और एग्रीकल्चर इनकम क्या है, एग्जेम्प्टेड है। तो एग्जेम्प्टेड ऐसा कोई पार्ट हो जो कि एग्जेम्प्टेड वाला उससे लॉस हो रहा हो उसे भूल जाओ, वो तो वैसे भी प्रॉफिट में भी आप टैक्स नहीं दे रहे थे, तो लॉस की तो कोई टेंशन नहीं है। तो इसको आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, इनको सेट ऑफ यानी इसके ऊपर आपको अलग से पूरे तीन लाख रुपए पे टैक्स देना पड़ेगा। तो हमने किस चीज का एक्सेप्शन देखा सर, एक्सेप्शन हमने देखा कि इंट्रा हेड सेट ऑफ का। ऐसे हम अब और भी एक्सेप्शन देखेंगे किसका, इंटर हेड सेट ऑफ का। पहले यहां तक बताइए कोई डाउट क्लियर है? चार इसमें से एक्सेप्शन पूछे जा सकते हैं। अगर आपका अब आता है ना क्वेश्चन कि सेक्शन 70 डिफाइन करिए, तो सेक्शन 70 में तो पहले बताएंगे हम छोटा सा वो डेफिनेशन क्या सर सेक्शन 70 का मतलब होता है ऐसा ही ऐसे इनकम या लॉसेस को सेटअप करना within a same source of income से जो हो रहा है और सेम हेड के अंदर होता है। इसके कुछ एक्सेप्शन केस है और ये चारों केस वहां पे आपको पॉइंट बाय पॉइंट एक्सप्लेन करके और पूरा लिखना होगा, तब जाके आपको छह नंबर पूरे मिलने वाले हैं। चलिए सर सेक्शन सत्तर के बाद आ जाते हैं सेक्शन इकहत्तर। सेक्शन इकहत्तर ये कहता है inter head set off. Inter head set off. Sir exempted की लाइफ, अरे एग्जेम्प्टेड इनकम की लाइफ अगर मान लो कुछ भी होता है तो वो तो इनकम ही नहीं मानी जा रही आपकी, Income Tax ही नहीं। Income Tax वाले बोलते हैं भैया ये इनकम नहीं है, तुम कमाए जाओ, हमें कोई मतलब ही नहीं है, तो इसकी कोई लाइफ नहीं है। आप कह रहे कि माइक में प्रॉब्लम, हाँ बस अभी तो ऑर्डर ही किया है, बता रहा है कि कल परसों तक आएगा तो ठीक हो जाएगा माइक। चलिए एक दो दिन की दिक्कत है, ज्यादा नहीं। Inter head set off, sir inter head set off क्या होता है? एग्जाम्पल पहले लेते लेते हैं। Inter head set off, sir हमारा जो है ना बिजनेस से, बिजनेस से हमारा लॉस है पांच लाख रुपए का, और सर हाउस प्रॉपर्टी से इनकम है हमारा छह लाख रुपए का। अब ये हेड हमारा अलग है, ये हेड अलग है, तब भी हमें क्या करना है, एक लाख रुपए के ऊपर सिर्फ टैक्स देना है, यानी आपस में माइनस कर लिया, हेड बदल गया तो इसका मतलब क्या हो गया सर, ये हेड बदलने का मतलब हो गया ये इंटर हेड सेट ऑफ हो गया, इंटर हेड सेट ऑफ हो गया। तो अब इंटर हेड सेट ऑफ बोला गया, लेकिन अब इंटर हेड सेट ऑफ में भी एक्सेप्शन है कि आप इंटर हेड सेट ऑफ भी नहीं कर सकते कुछ केसेस में। सर क्या एक्सेप्शन है वही देखते हैं। एक्सेप्शन क्या है sir? Sir exception number one, business loss can not be set off from salary. इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है कि सर बिजनेस के लॉस पहले पहले हुआ करता था। बच्चे कह रहे हैं वॉइस ऊपर नीचे हो रहा है, हम इसको क्या करते हैं यहाँ लगा लेते हैं।
कह रहे कि पहले हुआ करता था कि बिजनेस लॉस जो है ना, बिजनेस लॉस को सैलरी से सेट ऑफ किया करते थे। यहाँ पे लोगों ने इसका बहुत बेनिफिट उठाया। तो गवर्नमेंट को जब पता चला यहाँ पे, तो उसके अकॉर्डिंगली, क्योंकि सबसे पहले जो अगर मैं बात करूं तो इंडिया में अगर टैक्स सबसे ज्यादा जो हेर फेर किया है ना किसी ने, तो रिलायंस को बोला जाता है। रिलायंस कंपनी शुरू से ही बदनाम रहा है। आप जानते हो कि रिलायंस कंपनी सबसे अमीर आदमी है, लेकिन टाटा का नाम लेने में और रिलायंस के नाम लेने में जमीन आसमान का अंतर है। टाटा का जब कभी भी कोई नाम लेता है तो एक रिस्पेक्टफुल तरीके से नाम लेता है टाटा का, और रिलायंस के ऊपर भरोसा नहीं करते। ये कुछ ना कुछ गलत सलत करके लोगों को लूटने का ही काम करता है शुरू से, चाहे कोई भी प्रोडक्ट हो। तो इन ये किस तरीके से करते थे, स्टार्टिंग से इनका स्ट्रेटेजी हुआ करता था, प्लानिंग हुआ करता था। तो जितने भी अभी देखोगे ना, जैसे कि पहले फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं, जैसे पी चिदम्बरम है, कांग्रेस के टाइम पे, यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर थे 2008 के अंदर। ऐसे ही काफी सारे आपका प्रणब मुखर्जी, तो ये सारे जितने भी बड़े-बड़े नेता हैं ना, बड़े-बड़े आपके जस्टिस वगैरह हैं जो लॉ लिखते हैं, ये रिलायंस के एडवाइजर हुआ करते थे, टैक्स कंसल्टेंसी दिया करते थे। तो ये जो जितने भी होते हैं ना, ये टैक्स कंसल्टेंसी का काम करते हैं, एक उपाय बताने के करोड़ों रुपए ले लेते हैं ये। तो ये इनको एडवाइस भी देते थे। तो उस टाइम पे होता क्या था नॉर्मली देखना, हुआ ये कि बड़ी सीधी सी बात कही उन्होंने, कहा कि भैया आपका बिजनेस है, बोला हाँ है बिजनेस, और बिजनेस में आपने दिखाया सेल्स, सेल्स आपने दिखाया हजार करोड़ का, ठीक है सर। अब आपका ये टैक्स से तभी बच सकते हो क्योंकि बिजनेस इनकम है तो तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर हजार करोड़ में कोई आपका खर्चा है, मान लेते हैं आपका एक्सपेंस जो आ गया यहाँ पे, एक्सपेंस आ गया मान लो चार सौ का, तो तब भी आपके नेट प्रॉफिट कितने के निकल के आ गई छह सौ। एक ऐसा एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, तो छह सौ पे आपका तीस परसेंट हो जाएगा कितना, एक सौ अस्सी करोड़ रुपए। तो एक सौ अस्सी crore not a small amount के गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़े। उसने सोचा कि यार यहाँ पे कुछ ऐसा करो कि खर्चा दिखाओ, कुछ ऐसा दिख करो कि यहाँ पे क्या दिखा दो आप, खर्चा दिखा दो। इसने उपाय क्या लगाया, उपाय ये लगाया कि भैया यहाँ पे एक काम करते हैं, सैलरी दिखा देते हैं, यहाँ पे हम दिखा देते हैं सैलरी। सैलरी मैंने दिखा दिया, मान लो यहाँ पे मैंने दिखा दिया टोटल छह सौ करोड़ का। अब मैंने एक व्यक्ति का सैलरी दिखा दिया तो हमारा प्रॉफिट क्या आ जाएगा। अब जब मैंने सैलरी दिखाया तो आपको पता है जिसकी भी सैलरी दिखाया उसका भी सैलरी क्या माना जाएगा, जिसका भी मैंने सैलरी दिखाया उसकी इनकम बनेगी। यानी रिलायंस कंपनी तो बच गया, लेकिन दूसरा तो टैक्स दे रहा था। तो रिलायंस कंपनी ने कुछ एम्प्लॉय को समझाया कि बोला भैया हम तुम्हारी सैलरी दिखा रहे हैं, और सैलरी दिखाने के बाद जितने भी इसके एम्प्लॉय थे, मान लेते हैं किसी एम्प्लॉय की इसने सौ करोड़ रुपए सैलरी दिया, तो सर एम्प्लॉय को भरना पड़ रहा था सौ करोड़ के ऊपर टैक्स। रिलायंस ने बोला ये सौ करोड़ रुपए मुझे दे दो आप वापस। बोला लेकिन सर आपने अकाउंट में डाल दिया था गवर्नमेंट के नजरों में तो मेरे पास सौ करोड़ आ गया है, तो आपको मुझे तो देना पड़ेगा। रिलायंस ने क्या करा, एक इसका फेक बिजनेस क्रिएट किया।
और इस बिजनेस से लॉस दिखा दिया सौ करोड़ का। एक बिजनेस क्रिएट किया जहां से लॉस दिखा दिया कितना, अब सौ करोड़ रुपए का बिजनेस, और सैलरी और बिजनेस पहले सेट ऑफ हुआ करता था, तो अब जो हमारा एम्प्लॉय था, इस एम्प्लॉय का इनकम सैलरी से सौ करोड़ रुपए, इसी एम्प्लॉय का एक बिजनेस ऐसा इसने किया था जिससे कितने का लॉस, तो इसका प्रॉफिट कितना, क्या ये एम्प्लॉय टैक्स देगा? अब इसने यहाँ पे खर्चा भी दिखा दिया कितना, मतलब पूरा खर्चा भी दिखा दिया, क्या ये भी टैक्स दे रहा है? दोनों ही टैक्स नहीं दे रहे, दोनों ही लीगल काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गवर्नमेंट को लगा के सर यहाँ पे तो बड़ी दिक्कत आ रही है, ऐसे में तो हमें टैक्स देने में बड़े-बड़े बिजनेस में बहुत ज्यादा यहाँ पे पैसे को इधर उधर कर रहे हैं। कई बार रिलायंस क्या करती थी, इसको लोन के नाम पे पैसे दे देती थी। लोन के नाम पे क्या करती थी, जैसे इसको लोन दिया, इससे बिजनेस करवाया, इसका सारा पैसा बेड डेट्स करवा दिया और यहाँ बेड डेट्स ये बुक कर लेती थी या तो सैलरी के पॉइंट से। तो गवर्नमेंट ने इसको अलाउड ही मना कर दिया, बोला कि भैया इससे बचने का एक ही तरीका है, सामने वाले को अगर हम सैलरी दे रहे हैं तो उसके सैलरी इनकम से हम टैक्स वसूल सकते हैं, अगर वो सैलरी इनकम किसी और से सेट ऑफ कर लेगा जाके। और सैलरी इतनी सारे सेट ऑफ करने के लिए एक व्यापारी है जहां पे आप करोड़ों का लॉस दिखा सकते हो। हाउस प्रॉपर्टी से तो करोड़ों का लॉस नहीं दिखा सकते क्योंकि दो लाख मैक्सिमम लिमिट भी है, अदर सोर्स से कभी लॉस हो ही नहीं सकता, वहां से तो पैसा आता है। कैपिटल गेन आपके पास इतनी प्रॉपर्टी होगी नहीं पुरानी डेट की जो दिखा नहीं सकते। तो एक बिजनेस था कि मैं रातों रात बिजनेस खड़ा कर सकता हूं, रातों रात नुकसान कर सकता हूं मैं एक। तो गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया सर, आज के बाद सैलरी और बिजनेस कभी भी सेटअप आपस में नहीं होगा, तो इसको बैन कर दिया गया। तो मैं क्या सीख रहे हैं हम sir, intra inter head set off, inter मतलब एक दूसरे से सेट ऑफ हो सकता है, लेकिन एक्सेप्शन में क्या रखा गया कि सैलरी कभी भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। सेम दूसरा क्या रखा गया सर, एक्सेप्शन नंबर टू, इसकी लाइफ वगैरह की मैं बात करूं तो कोई लाइफ नहीं, हम एक्सेप्शन कर रहे हैं, मैं लाइफ वाला एक साथ ही चार्ट दिखा के सारा समझा दूंगा। नंबर टू बोला गया कैपिटल गेन। अब कैपिटल गेन तो दो तरीके के होते हैं ना सर, मैं इसको थोड़ा इधर ले आता हूं क्योंकि मुझे थोड़ा स्पेस दिखाना होगा। शिट, नहीं, कैपिटल गेन की बात करते हैं। तो सर कैपिटल गेन जो है, यहां पे दो तरीके का कैपिटल गेन होता है, एक होता है लॉन्ग टर्म, एक होता है शॉर्ट टर्म। और मुझे आपको समझाने की जरूरत नहीं है कि आपका लॉन्ग टर्म क्या होता है, शॉर्ट टर्म क्या होता है, आपने पहले देख लिया। लॉन्ग टर्म में हमें इंडेक्सेशन मिलता है, शॉर्ट टर्म में इंडेक्सेशन नहीं मिलता। तो सर लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म है तो दोनों क्या, चाहे लॉन्ग टर्म हो चाहे शॉर्ट टर्म हो, है तो कैपिटल। तो बोला गया सर लॉन्ग टर्म हो या शॉर्ट टर्म हो, या आपस में सेट ऑफ करने के लिए कुछ रूल है। बोला गया लॉन्ग टर्म जो है ना, ये ओनली सेट ऑफ होगा सिर्फ लॉन्ग टर्म से, एलटीसीजी से। लॉन्ग टर्म होगा सिर्फ लॉन्ग टर्म से सेट ऑफ, दूसरे से, लेकिन शॉर्ट टर्म को आजादी दे दी गई। शॉर्ट टर्म बोला कहीं से हो जाओ सेट ऑफ, शॉर्ट टर्म कहीं से भी सेट ऑफ हो सकता है। Short term can set off long term, long term और शॉर्ट टर्म। सर एक सिंपल से चार्ट बना लेते हैं इसका। देखो एलटीसीजी, एलटीसीजी गेन है, इसमें से सेट ऑफ हो सकता है एसटीसीएल हो सकता है, गेन है। इसके बाद एसटीसीजी, इसमें से सेट ऑफ अगर मैं करना चाहूँ एलटीसीएल तो सर नहीं हो सकता, मतलब लॉन्ग टर्म से शॉर्ट टर्म। अगर हाँ शॉर्ट टर्म का लॉस होगा, अगला देखना मैंने यहाँ पे क्या कहा था, देखो शॉर्ट टर्म का अगर लॉस है तो लॉन्ग टर्म से सेट ऑफ हो रहा है, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म का गेन है तो वो लॉन्ग टर्म लॉस से सेट ऑफ नहीं होगा। सर अगर एलटीसीजी हुआ तो एलटीसीजी और एलटीसीएल हुआ तो सर हो जाएगा, और अगर एसटीसीजी हुआ और एसटीसीएल हुआ तो ये भी हो जाएगा। इस चार के अलावा कोई केस ही नहीं बनता सर, इस चार के अलावा। और मैंने सिंपल सा कर्व में ये कह दिया कि किससे क्या सेट ऑफ होगा। एक और एक्सेप्शन इसका आया अमेंडमेंट के through, exception number 3, loss from house property, यानी हाउस प्रॉपर्टी का लॉस भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। देखो मैं एक चीज पहले क्लियर कर दूँ, अगर मैंने कहीं पीछे एग्जाम्पल के अंदर मैंने लॉसेस लिया हो ज्यादा तो जस्ट एक एग्जाम्पल था, लेकिन मैं यहाँ पे बताऊँगा कि लॉस भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। लॉ कहता है सर लॉस जो है ना 2 लाख रुपए से ऊपर सेट ऑफ तो होगा, loss from house property can be set off from other head up to two lakh only. Sir example ले लेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा। मान लेते हैं सर बिजनेस, बिजनेस का इनकम है पांच लाख का, हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है सर चार लाख रुपए का। कायदे से देखा जाए तो मैंने शायद पिछले एग्जाम्पल में इसको सेट ऑफ करके दिखा दिया होगा, जस्ट एक एग्जाम्पल समझा रहा था क्योंकि हर जगह पे बताने की जगह होता है कहां पे क्या बताना है। तो सर यहां पे हाउस प्रॉपर्टी चार लाख का, यहां पे हम लॉ के हिसाब से सर अगर मैं इसका आंसर लिखूं तो आपका बिजनेस इनकम जो होगा, बिजनेस इनकम होगा तीन लाख, बिजनेस का इनकम होगा प्रॉफिट, और कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा लॉस दो लाख रुपए। इसने बोला सर लॉस को सेट ऑफ नहीं कर सकते दो लाख से ऊपर, ऐसा नहीं बोला कि इसको कैरी फॉरवर्ड भी मत करना, कैरी फॉरवर्ड तो कर सकते हो सर। एक और एग्जांपल देखिए, बिजनेस प्रॉफिट दस लाख, एचपी वन प्रॉफिट तीन लाख, एचपी टू लॉस आठ लाख, ठीक है। अब सर यहां पे हमें अगर इनकम निकालना हो आंसर, पहले हम सेम, पहले सेम सेम चलेंगे तो सर एचपी का, एचपी का देखा जाए तो एचपी वन का प्रॉफिट तीन लाख और एचपी टू का लॉस आठ लाख, स्टिल अभी हमारे पास पांच लाख रुपए का क्या है लॉस है। सर बिजनेस में, बिजनेस के अंदर देखा जाए तो दस लाख का प्रॉफिट है, तो ऐसा नहीं पांच लाख पे दोगे, इसमें से दो लाख ही सेट ऑफ कर सकते हो, यानी आठ लाख आपका बिजनेस का रहेगा प्रॉफिट। अब बाकी जो बच गए ना आपके यहाँ पे देखो दो तो इससे सेट ऑफ हो गए, बचे कितने तीन, तो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा हमारा तीन लाख, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा तीन लाख। पहले यहां तक देखिए, एक छोटा सा अमेंडमेंट इसके अंदर, ये अमेंडमेंट है सर, ये पहले सेक्शन अमेंडमेंट आया हुआ है, तो शायद सैलरी का एक क्वेश्चन था, एक स्टूडेंट ने मेरे से डाउट भी पूछा था, सर आपने एचपी का लॉस वहां पे शायद ज्यादा सेट ऑफ कर दिया था, तो इस अमेंडमेंट से उसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। शायद एक क्वेश्चन आया था बीच में, पूछा भी था मेरे से, मैंने बोला जब वो करेंगे तो हम क्लियर कर लेंगे, उसको दिक्कत नहीं है सर। अब आता है यहाँ पे ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम।
सर आप बताइए, हाउस प्रॉपर्टी से लॉस जो होता है वो मैक्सिमम तभी होता है जब सेल्फ ऑक्यूपाइड रहा हो और वहाँ पे इंटरेस्ट का पेमेंट जा रहा हो। बिना इंटरेस्ट के तो हो ही नहीं सकता हाउस प्रॉपर्टी में लॉस, कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि आपका अगर लोन नहीं ले रखा, इंटरेस्ट नहीं ले रखा तो एनएवी जीरो, लोन है ही नहीं तो वो भी जीरो, और घर किराए पे दे रहे हो तो एनएवी कुछ भी आएगा, लोन नहीं है तो नहीं है, तो लोन ही है सबसे बड़ा। न्यू रिजिम तो लोन के खिलाफ है। न्यू रिजिम कहता है सर हम आपको तो 24 बी देंगे ही नहीं, इंटरेस्ट का देंगे ही नहीं। न्यू रिजिम कहता है सर आप 24 बी हम नहीं देंगे आपको, अगर न्यू रिजिम आप अगर ऑप्ट करते हो तो ऐसे सिचुएशन में अदर हेड से भी सेट ऑफ जो 2 लाख कर रहे हो ना, ये भी करने नहीं दिया जाएगा आपको। अगर आपने न्यू रिजिम ऑप्ट कर लिया है तो आप जो ये 2 लाख भी सेट ऑफ कर पा रहे हो ना, ये नहीं दिया जाएगा। सेम हेड से तो आप सेट ऑफ करो, अदर हेड से सेट ऑफ नहीं कर सकते। कैरी फॉरवर्ड अलाउड है, आप कैरी फॉरवर्ड क्या कर सकते हो, उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हो। ये न्यू रिजिम का था, चाहे इंडिविजुअल हो चाहे एचयूएफ हो। तो ये सारे एक्सेप्शन सर किसके हो गए, इंट्रा सॉरी इंटर हेड के। इंट्रा हेड का सेम हेड से कौन कौन से सेट ऑफ नहीं होगा वो देख लिया, और ये देख लिया हमने इंट्रा। अब यहाँ पे कुछ एक पॉइंट आता है जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना रेलेवेंट नहीं है। कुछ लॉसेस कहता है कि लॉस को सर सेट ऑफ वही करेगा जो इनकम लॉस को बियर करेगा। जैसे अगर मेरा लॉस है, मान लेते हैं कि मेरा एक दुकानदारी कर रहा हूं, मेरे दोस्त की भी दुकानदारी है, मैंने कहा मेरा भी बिजनेस लॉस है, तू बिजनेस कमा रहा है, एक काम करता हूं मैं अपना लॉस तेरे को दे देता हूं। यानी मैंने अपना लॉस अपने फ्रेंड को बोला दे दिया, बिजनेस वगैरह कुछ खरीदा उरीदा नहीं है, बस मैंने अपना लॉस दे दिया अपने फ्रेंड को। तो ऐसे गवर्नमेंट कहती है ऐसे लॉस नहीं हो सकता, लॉस को सेट ऑफ करने का राइट उसी पर्सन को है जिसका लॉस हुआ है। समझ रहे हो बात आप, जिसका लॉस। लेकिन कुछ इसके भी एक्सेप्शन है सर। एक्सेप्शन क्या है, अब फादर है, फादर के बिजनेस से लॉस हुआ, ये बिजनेस किसको ट्रांसफर होगा, बेटे को। तो लेकिन बेटे ने तो लॉस नहीं किया, इनहेरिटेंस में मिला उसको, वो loss can be set off. Amalgamation company, एक कंपनी दो कंपनी जुड़ जाती है, जैसे वोडाफोन और आइडिया दोनों मिल गए आप, तो आइडिया का बहुत सारा लॉस था, वोडाफोन ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया, कर सकता है। वो तभी पॉसिबल है जब मान लेते हैं, तब पॉसिबल है। वैसे ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है नहीं। जैसे मान लेते हैं एक्स वाई जेड लिमिटेड और P Q R limited, sir इसका लॉस 500 करोड़ का और इसका प्रॉफिट 1000 करोड़ का। सर ये आपस में सेट ऑफ तभी कर सकते हैं क्योंकि कंपनी और बिजनेस अलग-अलग हो गए। अगर इसका सेम शेयर होल्डर 51% यहां मूव हो जाए यानी अब जब कंपनी बिकेगा तो ये कंपनी इसको पेमेंट करेगा ना कुछ ना कुछ, तो ये कंपनी कहेगा मैं तुम्हें शेयर्स ही दे रहा हूं अपनी कंपनी के, और सेम जितना यहाँ पे मान लेते हैं 500 करोड़ का है तो 500 करोड़ का इक्यावन परसेंट शेयर होल्डिंग इस कंपनी में सेम एग्जिस्टेंट कन्वर्ट हो जाए, तब आप सेट ऑफ कर सकते हो, 500 करोड़ पे दोगे। अगर इक्यावन परसेंट नहीं कर रहे तो सेट ऑफ नहीं कर सकते। कुछ एक रूल है, छोटे से पॉइंट से आप बुक के अंदर पढ़ सकते हो उसको। बाकी जो एग्जाम में आता है, एग्जाम में आता है आपका रूल सेट ऑफ करने के, और हर किसी के अपने रूल है। हाउस प्रॉपर्टी के अलग है, स्पेसिफाइड बिजनेस अलग है, स्पेकुलेटिव बिजनेस अलग है, ओइंग मेंटेनिंग अलग है, और सर एक और कौन सा था हमारा, नॉर्मल बिजनेस अलग है, और साथ के साथ हाउस प्रॉपर्टी का मैंने बता ही दिया। सर इसके बाद एक पॉइंट बचता है अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। तो अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन वाले पॉइंट को मैं पीजीबीबी के अंदर कवर करूंगा, वहीं पे मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर मैं बोलूं कि अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन को हम अनलिमिटेड लाइफ तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं और सारी बातें बता दूं तो आपका क्वेश्चन एक ही होगा, सर अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन होता क्या है पहले ये तो, और अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन बताने के लिए मुझे पूरा P and L profit and loss समझाना पड़ेगा, तो इसलिए इसको कहां लेके जा रहे हैं हम, पीजीबीबी में। अब लाइफ की बात करते हैं, किस किस का क्या लाइफ है, एक बार मैं नॉर्मली बताता हूं। हाउस प्रॉपर्टी के लॉस को मैंने बताया नहीं अभी, मैं बता देता हूं, उसको लिख भी दूंगा। अब यहां पे किस किस चीज के रूल है मैं लिख देता हूं एक बार। एक है हाउस प्रॉपर्टी, एक है नॉर्मल बिजनेस, एक है स्पेसिफाइड बिजनेस, एक है स्पेकुलेटिव बिजनेस, और एक है हॉर्स रेस। देखो हालांकि मैं चाहूं तो जो मैंने चार्ट बना रखा है उससे क्विकली समझा सकते हैं, लेकिन मैं लिख दूंगा तो आपको थोड़ा ज्यादा समझ में आएगा। सर पहले हम एचपी की बात करते हैं। एचपी की बात करते हैं। अगर एचपी से लॉस हुआ तो रूल क्या कहता है सर, सबसे पहले आप करो इंटर, फिर देन, सॉरी पहले करो इंट्रा, पहले करो इंट्रा, देन क्या करो, इंटर, और मैक्सिमम कितना हो सकता है इंटर से? दो लाख। अब सर आईटीआर की बात करते हैं। सर आईटीआर फ़ाइल करना क्या है सर? आईटीआर फ़ाइल करना नॉट मैंडेटरी कह सकते हो, ड्यू डेट के बाद भी फ़ाइल करेंगे ना तो हाउस प्रॉपर्टी एक ऐसा ऐसा है जहाँ पे आपको लॉस कैरी फॉरवर्ड करने दे दिया जाएगा। लाइफ की बात करें तो सर लाइफ इसकी आठ साल है। ये कुछ पॉइंट आपको याद रखना है थ्योरी में। सर अब बात करते हैं आपका स्पेसिफाइड बिजनेस 35 एडी वाला। सर लॉस को कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है। पहले आपका होगा इंट्रा, और इसमें इंटर हो सकता है क्या? इंट्रा के साथ इंटर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। इंट्रा भी क्या होगा? Within same type of business. ITR file करना सर यस मैंडेटरी है ड्यू डेट के बाद। लाइफ कितनी है? नो लिमिट है सर, ठीक है। इसके बाद आ जाता है speculative, speculative business. Speculative business का लॉस पहले क्या करोगे? यानी मैं इसके बारे में अगर कहूँ तो रूल लगता है हमारा बिल्कुल सेम सर, इसके अंदर आईटीआर बिल्कुल सेम सर, लाइफ इसकी चार साल है। इसके बाद हम बात करें normal business. Sir normal business के अंदर आपका यहाँ पे पहले क्या होगा? Intra then inter. Sir same ITR file करना है इसकी लाइफ। अब आ जाते हैं ओइंग एंड मेंटेनिंग। मैं रफली लिख रहा हूँ, चार्ट अभी दिखा दूँगा। ओइंग एंड मेंटेनिंग के अंदर सर यहाँ पे क्या होगा हमारा, ये वाला जो सेम है ये उठ के आ जाएगा यहाँ पे, यानी आप इंट्रा करेंगे लेकिन इंट्रा में भी सेम टाइप ऑफ बिजनेस से ही करेंगे, यानी आपका owing and maintenance horse race वाले भी होना चाहिए। आईटीआर सर फ़ाइल करना है, लाइफ सर। इसके बाद सीजी कैपिटल गेन सेम रहेगा, लेकिन पहले यहाँ पे क्या होगा इंट्रा, उसके अंदर भी रूल को देखेंगे और आईटीआर फ़ाइल करना है और यहाँ पे लाइफ एट ईयर। मैंने बकायदा ये चार्ट मैंने आपके देखिए पेपर में अभी मैं टेन ईयर के अंदर क्या क्या क्वेश्चन आए उसकी भी मैं बात करूँगा। सर दोबारा बता दो तीन लाख कैसे? अरे तीन लाख की बात कर रहे हैं, अभी बता देते हैं। हम्म
प्रोग्रामर सब
हाँ वो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, वो मैंने करेक्ट नहीं करा, थोड़ा सा मिसप्रिंट है। ऑनर्स में भी वही होगा क्योंकि चार्ट तो एक ही जाता है, अलग अलग है दिखा। फिर उनका उनका टाइपिंग एरर रहा होगा।
हाँ इसमें ना टाइपिंग एरर रह गया होगा। चलो इसके बाद एक और लाइन डाला है कि कंटिन्यू होगा नहीं होगा। चलिए फटाफट यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, सब कुछ समझ में आ रहा है, चैप्टर बिल्कुल हो जाता है खत्म। आप चाहे किताब से पढ़ लीजिए, गिरीश आहूजा किसी भी बुक से पढ़ लीजिए, मैंने एक एक पॉइंट डिस्कशन कर लिया है। अब सर अब देख लेते हैं टेन ईयर में किस तरीके के सवाल आए थे और उसके आंसर कैसे लिखने हैं। लास्ट टेन ईयर निकाल लेते हैं सर, टेन ईयर, टेन ईयर ये रहा। ऑनर्स वाले बच्चे बताओ पेज नंबर क्या है? फिफ्टीन? फिफ्टीन तो नहीं होगा। अच्छा हाँ बिल्कुल यहीं आसपास ही है, मेरे पास थोड़ा अलग होता है। सर देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, कहता है set off and carry forward losses. ठीक है सर, अब जो बच्चे यहाँ पे देखिए कहता है what are the provision regarding set off and losses under the income tax. भाई अब एक चीज मैं बताऊं ना, तो जो हम यहाँ पे आंसर लिखते हैं ना, आंसर हम ओवरऑल लिखते हैं, कभी भी इतना बड़ा क्वेश्चन आएगा ही नहीं, ये पूरा चैप्टर है सर। कहता है what is the provision giving the set off losses under income tax act. Income tax में set off losses के क्या प्रोविजन है, पूरा चैप्टर है ये। तो आपको इसमें से क्या क्या वैसे एग्जाम में आया हुआ है। सबसे पहले set off loss within a same head, सत्तर सत्तर के बारे में सारी बातें बता दी, और इसके बाद कुछ इसके एक्सेप्शन केसेस आ गए। क्या क्या एक्सेप्शन केसेस आ गए देखते जाइए। अरे चल जाओ, स्पेकुलेटिव हो गया, स्पेसिफाइड थर्टी फाइव एडी हो गया, लॉस क्रॉस पजल गेम हो गया, लॉटरी वाला हो गया, लॉटरी इसी में ही आ गया सारा ये। इसके बाद however loss from owing maintaining, सारा कुछ जो मैंने बताया वो चीजें मैंने लिख दिया है। Set off losses one head against another head इकहत्तर, यानी आपका inter head set off. Example दे दिया, इसके अंदर भी एक्सेप्शन कुछ होंगे जो कि यहाँ पे लिख दिया है, स्पेकुलेटिव बिजनेस, ये सारे हमारे दूसरे हेड से सेट ऑफ नहीं होंगे। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का बता दिया सर, इससे सेट ऑफ होगा, लॉन्ग टर्म किसी से भी हो सकता है, मतलब लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म से होगा, शॉर्ट टर्म किसी से भी होगा। बिजनेस एंड प्रोफेशन से क्या है, तो ये आप क्वेश्चन पढ़ेंगे ना तो नॉर्मली समझ में आ जाएगा। अब अगला आता है, ये क्वेश्चन ऐसे आता है एग्जाम में, sir what are the provision regarding set off of the following item, ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस का बताइए sir, long term capital loss सिर्फ लॉन्ग टर्म से ही होगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है, आंसर खत्म।
कहता है शॉर्ट टर्म का बताइए, शॉर्ट टर्म किसी से भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म से भी, तो इसके रूल बताने, तो रूल कैसे बताने वो भी बताने। इसके अंदर आठ साल है, इसका आईटीआर फाइल करना जरूरी है, सारी बातें बताना होगा। तो यहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई है। Third question, what are the provision regarding set off carry forward the long term capital loss, speculative business, lottery business, activity owing and maintaining. इस बार जो आने के चांसेस बनते हैं ना वो हाउस प्रॉपर्टी वाले बनते हैं ज्यादा, अमेंडमेंट उसके अंदर आया हुआ है। कितने का, दो लाख वाला अमेंडमेंट बताया ना, तो वो अभी पिछले साल ही अमेंडेड हुआ था वो, तो वो आया हुआ है, तो इसकी वजह से हाउस प्रॉपर्टी वाला ज्यादा बनता है। मैं तो दिखा रहा हूं कि देखिए सर आपको समझ आ रहा है ना कि कैसे आंसर लिखेंगे, एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन ये सेट ऑफ, ये आंसर है, आंसर को तो देखिए मैंने बता दिया, बाकी आप पढ़ेंगे वो तो। Explain the provision regarding the carry forward non speculative losses, कहता है explain the provision related set off carry forward of non speculative losses, यानी नॉर्मल बिजनेस की बात कर रहा है। यहाँ पे आप देख लीजिए, इसमें घुमा के पूछा थोड़ा। Explain the carry forward business losses, कौन से business losses, provision simple business loss है, आप यहाँ पे बता सकते हो सारा। Sir write a short note carry forward and absorb depreciation, मैं इसे अलग से करूंगा, इंपॉर्टेंट है। मुझे इस बार के दो सवाल आने के चांसेस लगते हैं, एक हाउस प्रॉपर्टी और एक unabsorbed depreciation. Explain house property, देखिए हाउस प्रॉपर्टी का आया हुआ भी है सर। यहाँ पे जो हाउस प्रॉपर्टी वाला लॉस है ना, इसके अंदर दो लाख वाला प्रोविजन मैंने नहीं डाला शायद, तो एक बार देख लीजिएगा, वो थोड़ा सा टाइपिंग एरर रह गया हो या अमेंडेड नहीं हुआ, तो जिन बच्चों के पास टेन ईयर है स्पेशली ध्यान देंगे यहाँ पे दो लाख वाला, या फिर आप गिरीश आहूजा के बुक से प्रॉपर पढ़ लेंगे, सिर्फ यहाँ पे दो लाख वाली पॉइंट को डालना और पड़ेगा। Sir loss head against the under head, आपके फिर से वही आ गए, loss under the head of income can be set off against income under any other head, income same, तो इंटर हेड सेट ऑफ के बारे में पूछ रहा है। चलिए सर एक बार जो आपको चार्ट देखना है, प्रोग्राम के अंदर थोड़ा सा एट ईयर दे दिया है, दे क्यों दिया है सर, टाइपिंग एरर रह गया होगा। सर इकहत्तर B house property unabsorbed loss या फिर सिंपल लॉस है, हाउस प्रॉपर्टी रूल कहता है loss allowed to be set off and still there it loss can be carry forward. यहां पे आगे कहता है, यहां पे दो लाख वाली बात लिख लीजिएगा, दो लाख रुपए वाली बात आप लिख लीजिएगा तो बेटर रहेगा, यहां पे मिस रह गया मेरे से, ठीक है। चलिए सर, कंडीशन बिफोर और आफ्टर, देखिए पहले करो बाद में करो फर्क नहीं पड़ता, टाइम लिमिट एट ईयर। अरे चलिए चलिए एक ही पेज पे देख लेते हैं। अगला है sir business loss. Business loss क्या कहता है? Loss allowed to be set off intra head, in case of there will be loss it will be carry forward. यानी बिजनेस लॉसेस का है, पहले आप क्या करोगे, इंट्रा हेड है और अगर फिर भी बचता है तो कैरी फॉरवर्ड कर दोगे। बिफोर ऑन ड्यू डेट मतलब बिफोर पहले ही फाइल करना है, आठ साल लाइफ है। Speculative business loss, speculative business, business का can be set off only the against income from the other specified, sorry speculative मैंने पढ़ दिया, other specified business if still there is loss then it will be before due date रहेगा, आठ साल रहेगा, चार साल, अच्छा यहां एरर रह गया, इसे चार साल करिए। Loss from specified business 35 AD, इसके अंदर देखिए अनलिमिटेड है, कोई लिमिट नहीं है, सेम प्रोविजन था। इसी तरीके से आपका 74 और 74 बी है हमारा किसका, ओइंग एंड सेक्शन रखना, अगेन मैं बोलूंगा याद रखना मैंडेटरी नहीं है, आप एक बार देख लीजिए, कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हैं। हाउस प्रॉपर्टी वाला टेन ईयर में नहीं है सर, हाउस प्रॉपर्टी वाला क्वेश्चन टेन ईयर में, प्रोग्राम की टेन ईयर में नहीं है। मैं क्वेश्चन अलग से डाल दूंगा हाउस प्रॉपर्टी वाले। जो क्वेश्चन देखो मैंने कहा है कि अभी पहले पंद्रह तारीख के बाद मैं थ्योरी के जो इंपॉर्टेंट थ्योरी, जैसे मैंने बोला इस चैप्टर में से सर मुझे ये लगता है, तो कुछ बीस क्वेश्चन, पंद्रह से बीस थ्योरी के क्वेश्चन मैं आप सभी को दूंगा जिसमें से प्रोबेबिलिटी ज्यादा रहता है। जैसे इस चैप्टर में से house property and absorb depreciation, पिछले वाले में से बच्चे वाला माइनर चाइल्ड, और फिर सैलरी में से जो होगा वो, कैपिटल गेन में से जो आएगा डिफरेंस आएगा शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के बीच में। तो हर चैप्टर में से कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एग्जामिनर का की रहता है। तो करीब बहुत लिमिटेड बीस क्वेश्चन मैं बनाऊंगा, बीस से बाईस, जिसके अंदर आपका सारा का सारा लगभग आने के चांसेस होगा। वो बीस से बाईस तो आपने करने ही करने हैं, साथ के साथ अलग से जो आपको टाइम मिलेगा मैं बोलूंगा ये लेस इंपॉर्टेंट है, उसको भी पढ़ के जाना है, जो कि प्रैक्टिकल के बेसिस पे ही रहेगा। देखो हालांकि ये था दोनों थ्योरी चैप्टर, तो थ्योरी चैप्टर मैं इसलिए बोल रहा हूँ टेंशन मत लो, एक बार मैंने आपको समझा दिया तो मेरे हिसाब से सारा क्या हो गया, समझ में आ गया। जब समझ में आ गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है सर, लिखने में भी दिक्कत नहीं। आप कोई सी बुक उठा के पढ़ लो, चाहे सिंघानिया पढ़ लो, चाहे आप गिरीश आहूजा पढ़ लो, चाहे अदर कहीं से भी पढ़ लो, आपको समझ में आएगा सर हाँ ये ये बातें लिंक कर पाओगे उसको, ठीक है। सर प्रीवियस चैप्टर के डाउट कब लोगे? अलग से चैप्टर का डाउट लेंगे। आज आपका दो पार्ट छोटे छोटे से और डालना है मुझे आईटीआर फाइलिंग का, और फिर कल होता है तो कल सुबह दस बजे रख लेता हूं मैं। कल सुबह दस बजे मैं आ, क्वेश्चन कुछ रिकॉर्ड कर लूंगा, ऑनर्स वाले क्वेश्चन जो बुक के थे, जो सही भी करवाने थे।
सर एग्जाम्पल एक बार फिर रिपीट कर दो। अंशु का आया है कि एग्जाम्पल रिपीट कर दो। Sir amount set off explain फिर से। सर इकहत्तर बी में दो लाख मैक्सिमम लिमिट है क्या? यस, दो लाख रुपए मैक्सिमम लिमिट है सेट ऑफ करने का, उसके बाद कैरी फॉरवर्ड हो सकता है। हर्षित का डाउट क्या था? हर्षित आप कह रहे थे सैलरी में डाउट था, किसका डाउट था बताइए। कॉल कब कर सकते हैं? कल है टीटीएस कल, क्योंकि जब कॉल मेरे पास जो अरेंज होता था वो दो स्टाफ चले गए हैं छुट्टी पे, तो मुझे भी पता नहीं चल पा रहा है कॉलिंग का। मैं कल कल एक बजे बात करते हैं, जिसका डाउट है एक बजे मैं एसएमएस डाल दूँगा एप्लीकेशन के चैट में आपके टाइमिंग एक बार शेड्यूल देख के। हाँ कल ले लेंगे डेफिनेटली। सर आपने सी चार्ट लिखा है वो देखिए, और ये सारे जितने भी चार्ट है ना ऑलरेडी आपके एप्लीकेशन के अंदर डाल दिए हैं, आप वहाँ से भी लिख सकते हैं। कुछ चीजें एडिट कराए, इस बात का ध्यान रखना आप, मैं दोबारा चार्ट उसको एडिट करा के डाल दूँगा। Sir please explain loss from trading in derivative non speculative business. आपका ट्रेडिंग से जो लॉस होगा, डेरिवेटिव भी आपका स्पेकुलेटिव बिजनेस में आएगा। अगर नॉन स्पेकुलेटिव है तो नॉर्मल बिजनेस के तरीके से ट्रीट किया जाएगा, अगर ब्रोकर है तो उसके लिए नॉर्मल बिजनेस माना जाता है। क्लास नहीं, मैं डाउट के लिए बोल रहा हूं, मैं डाउट के लिए कॉल कर लेना आप। कैपिटल गेन के क्वेश्चन डाल दो। हाँ बहुत सारे बच्चों का डाउट आ गया। आपके एप्लीकेशन में है सक्षम, आप देख सकते हैं।